अभी हम लाइव कनेक्ट हो गए एक बार मुझे फटा फट से बता दीजे लाइव कनेक्ट हो गए क्या काट कर जो मैंने पढ़ाया था वह आप लोगों ने अच्छे से रिवाइस किया था एक बार अब बीडियेफ तो मैंने सहरे करी दिया था टेलीग्राम पे तो आप अब ने पढ़ा था वह आप लोगों ने रिवाइस किया था कि आप निकाल देता हूं कि बाद मुझे बताए कर जो मने पढ़ा था वह रिवाइस किया था आप लोगों ने बॉड मॉर्निंग एवरिवन करें आज की ग्लास बॉड मॉर्निंग एवरिवन दिव्या जी कोई टेंसन की बाद नहीं जिस भी बच्चे को लिंक मिलेगा आज 100 परसंटी मिलेगा इसलिए यूटूब में एक दो क्लास ले रहे एक दो सेशन ले रहे ताकि बहुत सारे बच्चे जिनको लिंक नहीं मिलें उन लिंक मिल जाएंगे उसकी बाद इन्स टार्ट करेंगे तो आज बेसिकलिए आपको 100% लिंक मिल जाएगा अपने शींद रही है बागी सब बच्चे को तो लिंक मिल जाएगा रिकॉर्डिंग वाले सारे बच्चे को लिंक मिल जाएगा और उनको भी आज मिल जाएगा लेक्चर वन संजी जी अल्रेडी हमारा यूटूब में सेशन पड़ा हुआ है कलम ने लिया था आज हम लेक्चर टू डिसकस करने वाले ठीक है तो चलिए आज क क्लास हम स्टार्ट कर सकते हैं मेरे ख्याल से आज की क्लास हम सुरू करते हैं चलो आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं और आज हम कंटीन्यू करेंगा आपको याद दिला दू पिछली क्लास का बस छोटा सा रिविजन में आपको कराऊंगा जो पिछली क्लास में मैं आपको में annual revenue पांत सालों तक 250,000 देगा और annual cost हमारा 90,000 रुपीस लगे और हमने देखा था कि tax rate हमारा 30% है तो ऐसे situation में यह बताना था कि project viable है भी या नहीं है तो हमने किया किया था हमने कहा था मैंने दो alternative सिखा था second alternative यह भी हम discuss करते हमने देखा था कि initially हमारा 5,000 रुपीस investment लग गया annual revenue हमारा 250,000 रुपीस इंकर हो रहा था और depreciation हम क्यों minus कर रहे थे ताक कि उसका tax benefit हमें मिलेगा depreciation के जरी यानि 5,000 रुपीस जो हमने खर्चा किया सुरुआत में उसका tax benefit भी तो मिलना चाहिए तो depreciation के जरी मिलेगा तो हम depreciation को minus कर देते थे 1,000,000 रुपीस ताकि tax benefit ले सके तो यह minus करने के बाद जो PBT आ रहा था उस पर हमने tax लिया और उसके बाद वापस हम depreciation जोड दे रहे थे इसी के साथ हमने cash flows निकाला तो हमारे initial investment फाइब लाग तो है यह आपका present value cash outflow है और इसी के साथ हमारा cash inflow जो future में हमारा cash inflow हो रहा है उसको हमारे cost of capital जो हमारा 50% required rate है उससे हमने pull किया और हमें पता चलिए NPV positive यह negative है हमने देखा NPV negative आ रहे है और हमने कह दिया project should not be accepted मैंने आपको समझाया थे कि NPV 0 भी आएगा अगर तो भी हम project को accept करेंगे जीरो भी आएगा तो project को accept करेंगे NPV 0 का मतलब यह जितना आपका required है वह एची होग आपका तो वहाँ पर भी project accept होगा और यहां पर हमने देखा था कि 15% अगर आपका required है तो time इसी topic में क्या करेंगे add-on करेंगे inflation क्या होता है πहले तो मुझी यह बताइजीजीए आप कॉर्टिषिपेट करें इंफलेशन क्या होता है हम सब को पता है inflation के बार में inflation क्या होतए जिसके बारे में discussion भी करुदा आपकि असर्थ की बार बार में समझाऊंगा पिर से सेम रहेगा goods and services सेम रहेगा बस क्या होता है प्राइस हो जाता है प्राइस बदल जाता है आपको याद होगा पहले के जमाने में एक या दो रूपया में हमें समोसा मिल जाता तो मुझे आदे जब मैं बच्पन में था ना तो बच्पन में एक रूपय में समोसा मिल जाता आज की डिट में एक समोसा 20 रुपीज का आते है 20 रुपीज 15 रुपीज 25 रुपीज का समोसा आते है माले सोचो ना समोसा तो वह ही है समोसा वह ही है बट उसकी प्राइस आप देखो चेंज होगी उसका प्राइस बढ़ गया मैकसीमम कंट्रीज में इनफलीशन ही होता है देख चोचो चाहिज उसके भी ज़्यादा खराब है उसके बार के मेरी बात सुनिये, माल लिजे, for example, मैंने mobile phone का मैं manufacturing करता हूँ, मैंने total मेरी capacity है, total mobile phone manufacturing करने की 1000 units, 1000 units की मेरे capacity है, mobile phone manufacture करके supply करने की, अब मेरे mobile phone जोगे न, उसकी demand बहुत ज़्यादा आ रही है, मैं manufacture करा हूँ 1000 units, पर demand है 5000 units, 10,000 units की demand है, तो सुझो supply है, only 1000 units, but demand है कितनी 5000-10,000 unit की demand है, ऐसे situation में मैं क्या करूँगा पता है, मैं उसकी price को बढ़ा दूगा, मैं बोलूगा क्योंकि मैं demand को तो मीट नहीं कर पा रहा है, तो जैसे जैसे मैं price को बढ़ाँगा, क्या पता हूँ क्या उसके demand कम होती जाएगी, और कम होके क्या पता है, parallel हो जा सस्ता होता है, मुझे पता है 50 रुपीज, 60 रुपीज किलो में हम खरीद लेते हैं, बट वही जैसे season जाने लगता है, season जानने का मतलब supply कम होना, और demand जादा होता होता है, तो उस वक्त वही mango 500 या 600 रुपीज तक भी पहुंच जाता है, उसकी value बढ़ जाती है, यनि एक त कोली का advertisement वगेरा में आप देखो, उसकी demand जाता है, वो जितनी supply नहीं दे पार, उसकी demand जाता है, वो price भी अच्छा खासा मूता लेते हैं, तो ये एक चक्कर inflation का, future में किसी भी चीज का product वगेरा का, अगर demand बढ़ेगा, तो वो क्या करेंगे, उसके price बढ़ा देंगे, तो automatically जो product आज हमें, जिस price पे मिल रहा है, वो future में हमें जादा price देना पड़ता है, उसका दाम जादा बढ़ जाता है, एक ये reason है, दूसरा और reason है cost, अगर मालो आपका raw material वगेरा का cost अगर आपका बढ़ जाएगा, तो automatically prices का दाम बढ़ जाएगा, या फिर one of the best example है, oil, आप सो transport होगा, train के जरिये होगा, bus के जरिये होगा, aeroplane के जरिये होगा, तो उन सब में क्या लगता है, oil लगता है, तो जो oils है, अगर वो petrol, diesel वगेरा का दाम अगर सरकार बढ़ जाएगा, तो automatically transportation cost बढ़ जाएगा, और अगर transportation cost बढ़ जाएगा, तो automatically बाकी सारे goods and services का भी price का अगर आपका raw material वगेरा या फिर oil वगेरा का prices वगेरा बढ़ जाता है, तो ऐसे situation में आपका क्या होता है, products का भी price बढ़ जाता है, goods and services का भी price बढ़ जाता है, और इसके अलावा भी बहुत सारे factor से inflation होने का, जैसे मालने जिए government ने कोई restrictions लगा दिया, कुछ-कुछ restrictions के च restrictions लगा दिया, तो उसके चलते बहार से import नहीं हो रहे है, ultimately जितना आप घर के अंदर इंडिया में manufacture करो, उतना कई supply हो रहे है, तो उसके चलते भी क्या होता है, prices बढ़ जाता है, मैंने कुछ-कुछ examples देखके आपको ये तो समझा दे कि inflation का मतलब क्या है, यानि basically अब आपक करते हैं कि example लेते हैं, चलो example के तोर में मालो में एक काम करता हूँ, मैं mobile का example लेता हूँ, माल लीचे for example, आज mobile के बार में बात करते हैं, mobile का current price हुआ है, को 50,000 रुपीज है, या बेचलो 55,000 रुपीज है, mobile का current price, 55,000 रुपीज करेंट प्राइस है, mobile का, मालो इस एज्यूम करो, there is no inflation, एज्यूम करते हैं, there is no inflation, एज्यूम करते हैं, कोई भी प्रकार का inflation नहीं है, और interest rate है, माल लीजे, interest rate है, माल लीजे, 10%, अब मैं यहाँ पर लिखता हूँ, 0 tier, 1st year, मुझे एक बात बताओ, यह 0 tier है, 1st year है, अगर आज मैं खरीता हूँ, mobile, तो मेरा 55,000 रुपीज लगेगा, अगर माल लोग को inflation नहीं होगा, तो 1st year के बाद खरीदूँगा, तो भी मेरा 55,000 रुपीज से लगेगा, अगर कोई भी inflation नहीं होगा, मैं mobile ही खरीदतना चाहता हूँ, आज मैं mobile खरीदूँगा, तो भी 55,000 रुपीज लगेगा, तो एक साल की बाद मुझे कितना मिल जाएगा 50,000 रुपीस मेरे पास आज एक साल के बाद मुझे कितना मिल जाएगा 50,000 मेरा principal amount मिलेगा प्लस मालोh bank मुझे 10% interest दे देगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा 55,000 आ जाएगा और मैं क्या करूँगा एक साल के बाद mobile purchase कर लूँगा एक साल के बाद mobile purchase कर लूँगा तो मैंने क्या सोचा मैंने सोचा आज तो नहीं खरीता हूँ क्योंकि आज मेरे पास sufficient पैसा नहीं है मैं काम करूँगा 50 thousand रुपीस को आज invest कर दूँगा एक साल के लिए और एक साल के बाद 55 thousand रुपीस में क्या करूँगा अपना mobile खरी लूँगा बात खतम और मुझे 10% interest मिल जाएगा तो मुझे मेरे पास जो आज पैसा है उस पे मुझे कितना percent return चाहिए हमने ये देखा हमें उसमें return चाहिए 10% का return चाहिए 10% का return ची और interest चे 10% है तो उस इसाफ से अगर आब logical एक और ची सोचो था वैसे भी सो सकते हो first year में अगर हम mobile खरी देंगे तो 55 thousand रुपीस हमारा cost लगेगा और उसके लिए आज हमें invest कितना करना पड़ेगा 10% उसमें से interest निकाल दो आज हम 50,000 रुपीस invest करेंगे 10% interest में हमारी कमाई हो जाएगे 55,000 रुपीस हमारा mobile मिल जाएगा तो अब यहाँ पर हमने यह सीखा है कि mobile का price में कोई change नहीं होगा मालू यह हमने assume कि कोई inflation नहीं है यहाँ पर भी mobile का price जो है 55,000 है और यहाँ पर भी mobile का price जो है 55,000 है यह हमने देखा हूँ ठीक है अब एक बात बताओ यह interest rate ही हमारा required बन गया interest rate ही हमारा required बन गया अब आगी अगर हम another example देखें मालो for example वापर से mobile price आज today 50,000 रुपीज आज mobile का price है जो 55 भी लेता हूँ आज mobile का price 55,000 है और इस पर inflation होता है मान लीजे inflation 5% every year आपका inflation होता है तो अब बताओ एक्सपेक्टेड mobile price अफ्टर वन येर के 55,000 रहेगा अफ्टर वन येर क्या 55,000 रहेगा आप मुझे ये बताइए अगर mobile का price 55,000 आज है inflation हर साल 5% होता है तो आप बताइए mobile का price एक साल के बाद 55,000 होगा नहीं mobile का price बढ़ जाएगा क्योंकि inflation क्या करता है सबी goods and services का दाम बढ़ा देता है तो आज अगर 55,000 में mobile भी कर रहा है तो आपका expected है कि एक साल के बाद mobile का price किया होगा 55,000 प्लस 5% of 55,000 यह नहीं कितना आएगा 55 विनिट 2750 आएगा तो यहाँ पर हम लीख सकते हैं 57,000 फिर चलो 55,000 प्लस 5% कर 55,000 फिर्स 5% 57,750 यह expected हमारा mobile का price अब अगर मैं सेम चीज बोलू मैं जीरो तियर और फिर्स तियर मेरी बात ध्यान से सुनो हमने यहाँ पर क्या दिखा दा हूं कि 50,000 रुपीस अगर हमारे यहाँ पर amount in hand जो है तिम हम रखते 50,000 रुपीस अब बताई हमें return कितना चाहिएगा एक साल के बाद अगर एक साल के बाद mobile का price 57,750 होगा तो क्या हम ऐसे situation में interest rate जो हमाई 10% की required है क्या वही रहेगा आगे जाके नहीं inflation होने से आपका interest rate भी बढ़ जाएगा आपका required भी बढ़ जाएगा आपको requirement भी ज़्यादा चाहिएगा आपको requirement भी ज्यादा चाहिए आप inflation adjusted interest rate आप मुझे simple से बात बताओ पहले मैंने देखा था कि 50,000 रुपीस मेरे पास है एक साल मैं 10% कमाऊंगा 55,000 मेरा हो जाएगा मैं 55,000 में mobile खरी दोंगा बट अब तो मैं ऐसा कर नहीं सकता अब तो मैं ऐसा कर नहीं सकता मुझे जादा rate चाहिएगा क्यों क्योंकि inflation भी ह 500 का 5% का तो मुझे कितना चाहिएगा मैं बोलूँगा कि पहले जो मेरे requirement 5000 कमाने की अब मेरे requirement मुझे 7750 कमाना पड़ेगा क्योंकि 50,000 को पहुंचाना है 775,7750 में तो मुझे 7750 कमाना पड़ेगा कहां से 50,000 से into 100 यह कितना आ रहे है 7750,000 डबल जिरो डिवाइड बे 50,000 क्य तो इससे मैंने क्या सीखा इससे मैंने यह सीखा interest rate अगर without inflation 10% है अगर interest rate without inflation 10% है interest rate मैं और इसको verify करके समझाऊंगा tension ना लो with inflation of 5% अगर 5% का inflation होगा तो कितना होगा 15.5% होगा 15.5% होगा यह हमने देखा तो आप बोलो कि सर एक चीज़ तो दिमाग में समझ नहीं आया 10% चलो ठीक है interest rate था inflation 5% का हुआ तो 10 प्लस 5 तो 15% होना था बट यहां पर यह क्या होगा सर यह तो 15.5% होगा यह तो हजम ही नहीं हो रहा है समझ ही नहीं हा रहे क्या हो रहा है क्योंकि 10% अगर आपका interest rate है 5% का inflation है तो हम यह समझ में आता है कि 15% होना चाहिए मैं आपकी बात से सहमा तो मैं agree करता हूँ चलो मैं इसको समझाता हूँ आपको देखो मैं इसको समझाने के लिए लेता हूँ मालो 0-3 और यह है first year अब मुझे बताए यह 0-3 में क्या होगा principle होगा माल लिजे रुपीज 100 का 100% रुपीज 100 का principle होगा तो first year में क्या होगा first year में आपका principle भी होगा रुपीज 100 का agree लेकिन first year में principle के सासथ interest component भी होगा मैं आपको समझाया था future में interest component भी होगा 10 रुपीज का 10 रुपीज का interest component भी होगा यह हमें पताए 0-3 में सिर्फ principle होगा और first year में principle के सासथ interest भी होगा अब मुझे बताए 0-3 में तो inflation की बात ही नहीं है क्योंकि आज का जो प्राइस होई रहेगा inflation कब होगा future में होगा तो future में आपका जब inflation होगा इसका मतलब ही कि पर्चेसिंग पावर घट जाना तो inflation थोड़े ना किसी का नाम में किसी प्राटिकुलर आइटम में होता है inflation तो आज मेरी बात सुनो आज अगर मेरे पास 100 रुपीज है 100 रुपीस में जो मैं समान खरीद सकता हूँ future में उतने में 100 रुपीस में वह समान नहीं खरीद आओंगा क्योंकि future में inflation होगा तो inflation बताईए क्या सिर्फ यह 10 रुपीस इंट्रेस में इंफ्लेशन बढ़ेगा यह 100 रुपीस में इंफ्लेशन बढ़ेगा मतलब मेरा कहने का मतलब ही एंटायर 110 रुपीस में इंफ्लेशन आएगा यहने कहने का मतलब inflation इसमें भी बढ़ेगा inflation इसमें भढ़ेगा जो 100 रुपे का समान है inflation 5% होने के बाद आपका कितने का समान बन जाएगा यह है जो 100 रुपे का समान है यह पता कितना बन जाएगा 105 बन जाएगा 5% inflation लगा दो इस तो 5% inflation लगा दिया हंडेट रुपीस में 5% inflation लगा दिया 105 हो गया और यह जो 10 रुपीस का समान है इस पे भी मैंने क्या क्या 5% inflation लगा दिया यह कितना बन जाएगा तो जो 10 रुपीस का interest जो मुझे मिलेगा मतलब in future मुझे जो 100 रुपेस principle मिलेगा उस पे भी inflation लग जाएगा और in future जुम में 10 रुपेस का interest कमाऊँगा इस पे भी inflation लग जाएगा यही दोनों चीज अगर 0-13 में होता तो inflation नहीं होता बट आगे जाके दोनों में inflation चड़ जाएगा और इस पे 10 रुपेस पे 5% inflation लगाओगे तो यह 10.5 हो जाएगा तो आप देखिए inflation का adjustment कितना हुआ मुझे बताइए आप देखों यहाँ पर increase due to inflation कितना हुआ तो रुपेस 100 रुपेस बने गया 105 5 रुपेस आपका inflation principle में inflation adjust हुआ और interest में भी 0.5 का adjustment हुआ यह बन गया 15.5 तो वही तो मैंने यह कहा कि देखिए 10 परसंट जो interest था वो आगे जाके 15.5 परसंट बन गया मलब 5.5 परसंट extra बड़ा कैसे बड़ा principle में 5 परसंट बड़ा और interest में 0.5 परसंट बड़ा दोनों में inflation लगया पूल मिला के 5.5 परसंट हो गया आप ऐसे भी समझ सकते हो आप यह समझो देखो मैं आपको बता देता हूँ 0 tier में 0 tier में आपकी value अगर 100 है तो first tier में हमें पता है आपकी value क्या होगी 100 प्लस 10 परसंट of 100 equal 110 है तो यह 110 में हमारा क्या होगा पता है इस 110 में हमारा 5% inflation चड़ जाएगा 100 में नहीं चड़ेगा 110 में 5% inflation चड़ जाएगा और 110 में 5% inflation चड़ जाएगा मतलब 115.5 हो जाएगा यह आप देख सकते हो 100 रुपेस का जो value है और या फिर आप ऐसे भी बोल सकतो और आप ऐसे लिखतो 0 तेर है परस्ट तेर है एकदाम अच्छे समझ लो मालूम मैं 1 रुपीस लेता हूँ बताओ 1 रुपीस अगर कोई एक value है परस्ट चेर में हो क्या बन जाएगा 1.10 बन जाएगा तो इस 1.10 में 5% inflation चड़ा हूँ है न तो आप कैसे लिखोगे 1.10 इन्टू 1.05 लिखो यहाँ जाएगा 1.155 यहीं 15.5% और यहाँ फिर आप लिखो 1.10 प्लस 5% inflation क्या जाएगा 1.155 इस आपका 15.5% आपका हो जाएगा एड़्जेस्टेट इन्फ्लेशन एड़्जेस्टेट इन्टू 1.155 यहीं 15.5% वन आपका वन रुपी बन जाएगा 1.155 यहीं कहने का मतलब साफ है 10% इंट्रेस्ट जो चड़ रहा है वो तो ठीक है 10% तो चाहिए हमें हमें इन्फ्लेशन भी चाहिए inflation इस 1 रुपी में भी चड़ेगा और ये 0.10 interest में भी चड़ेगा दोनों में inflation चड़ेगा और inflation adjust करके हम बता देंगे हमारा क्या interest rate होगा अब आप मेरे साथ participate करना example के दो अब हम फटा फट से करेंगे मुझे आप बताएए point number 1 में माल लिजे interest rate without inflation माल लिजे 9% है inflation माल लिजे 4.5% है तो आप मुझे बताओ therefore interest rate चलो इबार 4.5 में लेता है इबार में 5% है 4% लेता हूँ therefore interest rate with inflation क्या होगा सबसे पहले आप ये समझो कि 1 रुपी जो है वो आगे एक साल बात 1.09 होगा सबसे पहले तो अब ये लिखे 1 रुपी जो है वो 1.09 होगा और future में inflation ये principle 1 रुपी में भी बढ़ेगा ये 9% 0.09 interest में भी बढ़ेगा तो inflation कितना बढ़ेगा 4% into 1.04 लिख दीजे या फिर आप लिख सकते हो 1.09 प्लस 4% तो नो आप कर सकते हो तो कितना आएगा आपका 1.09 into 1.04 1.1336 that is 13.36% निकाल लिएगा मैं एक और करवाता हूँ पिर हम आगे बढ़ेंगे interest rate without inflation interest rate without inflation हम लेते चलो 12% हम लेते inflation हम लेते 6.5% तो therefore आप मुझे बताईए आप participate किजिए और मुझे बताईए अभी यहाँ पर क्या होगा आप मुझे participate करके बताईए कि यहाँ पर आपका क्या होगा interest rate including inflation क्या होगा including इंफ्लेशन एजस्मेंट को करके क्या होगा इस बार मैं नहीं बता हूँ आप मुझे बताओ 12% इंट्रेस्ट है तो आप सबसे पहले यह समझे सिर्फ 12% में यह 6.5% ही चड़ेगा 1 रुपी का जो प्रिंसिपल कॉंपोनेट है उसमें भी इंफ्लेशन होगा 0.12 का इंट्रेस्ट है उसमें भी इंफ्लेशन होगा दोनों में इंफ्लेशन चड़ेगा अगर मैं value की बात करूँ मैं आगर आज एक रुपया लगाता हूं invest करूँगा तो मुझे future में 1.12 चाहिए और वो 1.12 में मुझे क्या चाहिए इंफ्लेशन चाहिए तो that means what यहाँ पर मैं लिखूँगा 1.12 आप तो सबसे पहले ये लिखोगे मतलब 1 रुपी में भी मुझे principal component में भी inflation चाहिए और 0.12 है ना जो interest component है उसमें भी मुझे inflation चाहिए दोनों में inflation होगा तो 1.12 लिखा मैंने 1 और 0.12 दोनों में कितना चाहिए गा 1.065 लिख दो और या फिर आप चाहो तो वैसे भी लिख सकते और 1.12 प्लस 6.5 परसंट कितना आ रहे है सबने participate के 19.28 परसंट कि 1.1928 आएगा that is 19.28 परसंट आएगा कितना मज़ा आ रहे है चलो बहुत मज़ा आया हमने inflation को अच्छे से समझा और अब हम क्या करेंगे जब हमने inflation को अच्छे से समझ लिया है अब मैं एक example कराऊंगा हमारा ताकि मैं आपको अच्छे से समझा सो एक example लेते चलो वह example लेते जो पहले ही किया था initial investment मान लो on project आपको बता आईसे का दू कोशन गलत क्या हूब आईसे ने मुझे ऐसे गुसा नहीं आता है आईसे पर लानत है कि वह इस लेवल पर भी जाके अभी नेसी capital budgeting उन्होंने include किया है और वह starting के पहले दो question कोई गलत करके बैठे हुए क्या बताओ मैं आपको पहले starting के दो question को गलत करके problem होती थी क्योंकि आईसे का materially बहुत अत्तक सहीनी बहुत सारा confusion ऐसा है कि बच्चा अपना कि मार्क सर पिट लेगा अगर वो study करेगा वो दिवार रूड़े और उसमें अपना सर फोड़ लेगा बुले कि क्या करो मैं ठीक है यह हालत है पहला दो question सोचो कि advance capital budgeting का पहला दो illustration में अगर आप गरवड़ी करके बैठोगे तो फिर क्या मलब क्या ही कहें फिर हम इसके लिए इनीशल अब ऐसा नहीं देखो गलती है तो मैं बोलता हूं दूढ रहे पर ultimately गलत को उन्हें आई से गलत करके रखा हूँ है और हमारा टाइम विकार में चला जाता हूँ उस शक्कर में चले इनीशल इन्वेस्मेंट ऑन दा प्रोजेक्ट है फाइव लग यह जीरो तियर पे टेक्स रेट मैं लिख देता हूँ पहले ही टेक्स रेट है 30 बड़ पांच साल तक एन्वल रेविन्यूज होगा टू लाक फिप्टी पर रहना एन्वल कॉस्ट हर सल कॉस्ट लगेगा पांच सालों तक 90 थाउचिन पर लेट क्युंट पॉस्ट अपिटल without inflation यह फिर चलो cost of capital में ले लेता हूँ including inflation inflation को include करके cost of capital हमारा 15% और यह annual revenues है यह real terms में है मैं समझाओंगा real terms का मतलब और nominal terms यह आपका हो गया I think quotient पूरा बन गया हमारा और depreciation हम 5 साले तो 25 सालों में depreciation का benefit हम लेंगे अब रेकिए यहाँ पर हो क्या रहे है अगर आपको exam में देखूँ यहाँ पर real terms भी लिखा हुआ आ सकता है nominal terms भी लिखा हुआ आ सकता है real terms का मतलब पता है क्या होता है real terms का मतलब होता है कि इसमें inflation का adjustment नहीं है यह current जो आपका rates चल रहा है market में उसके हिसाब से annual revenue बहुत करेंड economy को देखें, current market को देखें तो current market को ध्यान में रखते हुए 250,000 हमारा revenue अर्ण होगा लेकिन सोचो future में तो inflation होगा माल लीजे inflation कितना होगा चलो inflation ले लेते हैं every year माल लीजे inflation every year होगा 6% यह मैंने लेकिए inflation हर साल 6% तो आप बताई future में कि हमारी annual revenue 2,50,000 होगी नहीं future में तो inflation 6% से बढ़ेगा और अगर inflation 6% से बढ़ेगा तो उसके हिसाब से आपके prices बढ़ेंगे और prices बढ़ेंगे तो revenue भी बढ़ेगा cost भी बढ़ेगा inflation का मतलब क्या अगर मैं 6% inflation लिख रहा हूँ मतलब मैं कहना चाहरा हूँ कि market में हर commodities का price जो है वो बढ़ेगा 6% से तो that means what future में आपके सारे के सारे जो हम product बेच रिपिनिस product वो भी 6% से बढ़ जाएंगे हम ज्यादा दाम में बेचेंगे 6% और हम जो भी commodities raw material वगेरा खरी देंगे वो भी 6% से हमारा बढ़े और real terms का मतलब यह है कि आज के भाव के इसाफ से आज के rate के इसाफ से रेवन्यू है future में inflation के चलते ही रेवन्यू में change आ जाएगा तो चलो कोई ना अभी हम इस question को solve करेंगे और बहुत ही अच्छे से solve हो जाएगा first year second year third year fourth year fifth year मज़ा आएगा एकड़ मज़ी देखो सबसे पहला आप यह लिखो initial investment हम आज ही कर देंगे जीरो तियर में तो आज हमने पैसे लगा दिये तो आज future में पैसे लगेंगे नहीं लगेंगे देगा हो आज अगर मैंने फाइब लाग रुपी इनिशल इन्वेस्मेंट किया है तो future में मुझे कि इस पर एक सेविंग बस मिलेगा पैसे तो आज खड़ जोगा हमारे फ्यूचर में होंगे नहीं अब इक बात बताओ सरकार आपको फ्यूचर में टेक्स ज्यादा देगी यह बोलके कि नहीं नहीं इन्फलेशन हुआ सरकार को मतलब इन्फलेशन वगेरा से सरकार बोले कि देख फाइब लाग रुपीज तेरा हर्चा लगा है तो हर सल वन लाग रुपीज डप्रिशेशन करना और उसका डप्रिशेशन का 30% करके तुझे हर साल हम 30,000 का टेक्स सेविंग देगे 5 सालों तक 30,000 करके वन लाग 50, 50,000 का टेक्स सेविंग मिलेगा जो फाइब लाग 9 रुपीज तेक्स सेविंग मिलेगा थन्हीं पाइब चैसे का कोई भी काम नहीं है, अब खुर बताओ करते समय उन्होंने इस पे इंफलेशन डाल यह बिल्कुल गलत है क्योंकि 100%, 99 do 99,990 भी नहीं बुलूँगा 100% गलत है आपका initial investment ही तो 5 lakh लग लग चुका future में ये पैसा नहीं लगने वाले तो future में जब पैसा ही नहीं लगेगा तो inflation की बात ही कहां से आगए आज हमने पैसे दी दिये अब बस इतने future में हमें tax saving मिलेगा तो depreciation दो उतना ही करेंगे जितना हमारा cost लगा 5 lakh रुपीस cost लगा हर साल 1 lakh depreciation करेंगे और 1 lakh जो depreciation करेंगे उस 1 lakh पे tax नहीं लगेगा 1 lakh का 30% नहीं 30,000 का tax saving होगा और इसमें कोई भी आपका inflation का adjustment नहीं होगा यह आपने चलो समझ लिए अब एक बात बताओ मुझे अगर मैं annual revenue की बात करो हर साल जो मेरा annual revenue होगा आप बताओ मुझे मेरा हर साल annual revenue होगा कितना होगा 2 lakh 50,000 होगा यह तो real terms में आज की terms के साथ से future में तो मेरा revenue 2 lakh 50,000 होगा ही नहीं future में मेरा revenue होगा 2 lakh 50,000 पे 6% बढ़ा दो 1.06 6% बढ़ा दो मतलब ultimately देखा जाए तो मेरा first year में revenue जो है वो 2 lakh 65,000 को अगर मैं inflation को adjust कर दो दो second year में वापस इस पे inflation डालूँगा मैं 1.06 2 lakh 80,900 होगा third year में इस पे वापस से 6% बढ़ा दो 280900 into 1.06 297754 यह मेरा revenue होगा fourth year में 297754 into 1.06 यह आएगा 315619 अच्छे से participate करोगे तो आपको आगे portion है इस type क्या इस एक है आपको बिल्कुल भी easy लगेगा बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगे इस बात की मैं guarantee दे सकता हूँ 334 556 334 556 तो देखें मैंने क्या क्या सब में inflation डाल दिया अब यह annual revenue हमने किस पे लिखा nominal terms में लिख दिया है nominal terms मतलब inflation का adjustment हो चुका है अब हम annual cost की भी बात कर लेते हैं अब मुझे आप बताईए यहां पर 90,000 तो real terms में आज के साफ से इस पे तुम्हें 1400 होगा फिर इस पे 1.06 लगा देंगे 101124 होगा 101124 होगा फिर इस पे 1.06 का cost लगा देंगे 107191 होगा फिर इस पे 1.06 लगा देंगे 113623 111 एक बार चेक भी करते रहे ना ऐसा नहीं कि सिर्फ स्क्रीम पर देख रहो कभी कभी calculator वगेरा मिलता है साथ साथ करते जाओ साथ साथ ही होते जाएगा आपका समझे रहो बाद में दिक्कत नहीं आएगी 113623 मज़ा आएगा पार्टिसिपेट करने से क्या होता बता है क्लास में मज़ा आता है ऐसे यह बंदू की तरह बैठे रोगे तो मज़ा नहीं आएगा पार्टिसिपेट नहीं करोगे तो मज़ा नहीं आएगा बोर लगेगा क्लास फिर आप लोगो 12040 बताओ यह सब कुछ पर्फेक्ट है जो भी बंदा मेरे साथ पार्टिसिपेट कर रहा उसको मज़ा आएगा देखने तो इतनी बड़ी मूवी है पर हम एंजवी करके देख होंगे ना तो टाइम का पता नहीं चलेगा छेचे साथ सत गंटा वीडियो देख पाऊगे तो अब देखो यह हमने पॉस्ट निकाल लिया अब हम क्या करेंगे depreciation भी माइनस करेंगे क्यों माइनस करेंगे ताकि उसमें tax benefit मिल जाए बाद में एड़िक कर देंगे तो depreciation में को inflation नहीं होते है नो inflation adjustment यह ध्यान रखना आईसे भी यह बात बोलते हैं बट उसने question में घल्ट कर रखा हुए दो question में तो वन लाग का हम depreciation हमें benefit में अब इस्ते हमारा क्या आजाएगा पता है कि अब इस्ते हमारा आजाएगा मुझे बताओ पार्टिसिपेट करके यह सब बहाने बाजी है प्रसंदा जी तर तीन घंटे के बाद आईस हट होने लगता है यह सब बहाने बाजी है आपको जो पसंदिता चीज आपको देखने को मेरे ना तीन घंटे के तीस घंटे देख लोगे आप है ना सब यह सब बहाने बाजी है आप अपने दिमाग मे सोचोगे तो आपको सच में आइस में दर्द होगा अब अभी कोई भी बच्चे की सोचने लगे कि मुझे आइस में सच दर्द होगा अब इतना पांच मिन में दर्द होने लगेगा तो यह सब excuse मत दो अपने साथ कुछ बड़ा करना है न तो excuse नहीं दे सकते हैं बताओ सब्सक्राइब कर देंगे हमारा कैस्ट लो आ जाएगा कि बात खत्म कितना दिंप ले रिखो न रेवन्यू में से सब्सक्राइब कर दिया क्योंकि टेक्स निकालने के लिए हमने वन लग में टेक्स दिना नहीं पड़ेगा आपको तो आइधिंक बच्चे अंसर दिना चालू कर दिया 69600 पहले वाले हैं चाहूँ बहुत अच्छी बात हैं जो बच्चे मेरे साथ अभी पार्टिसिपेट क कर रहें वो समझ गये मैं क्या कहना कि देखो 79776 और जो बच्चे अभी पढ़ेंगे ना उनकी चांसे ज्यादा है उसी बनेंगे बहुत सारे बच्चे आपको अभी नहीं पढ़ेंगे अभी कितने सारे बच्चे क्लास लेके छोड़ देंगे हाँ ठीक है क्लास वास ले ल बताओ नाइन जिरो फाइब सिक्स्री नाइन जिरो वन डबल नाइन सिक्स और एक लास्ट वाला भी बता दू मुझे फटा फट से जल्दी से बता दू मुझे पताई दिये जैने वन वन फोर डबल वन सिक्स यह आगे हैं इसमें टेक्स हम माइनस कर लेना जो भी हम नहीं करेंगे सीधा सेवेंटी परसंट निकालो 69,600 का सेवेंटी परसंट सीधा निकालो मैं नीचे का बता लास्ट का करता हूँ आप पहले का बता दू डबल वन फोर डबल वन सिक्स इन्टू पॉएंट सेवन 30 परसंट टेक्स देने के बाद यह बचेगा 79881 10109 6 2.7 713 97 मुझे बता दे जवाप लोग ठीक है पहले कम 90563 2.7 63394 79776 2.7 55843 69600 2.7 48720 गया येस परफेक्ट अब हम कुछ नहीं करेंगे डाप्रिशेशन फिर्स एड़ कर देंगे वन लग का डाप्रिशेशन एड़ कर देंगे आपड ये एड़ करने के बद आगया हमारा क्या स्लो इतना असान था 148720 155843 163394 171397 179881 और इधर का आपका 0-13 में तो 5 लाग रुपीज हमारा लगे रहे हैं तो में ये पता चल चल चुका है कि 5 लाग रुपीज हमारा 0-13 में लग रहे हैं और हर साल का हमारा क्यास फ्लोस के आएगा वो में पता चल चुका है अब income क्या करेंगे income present value में खीचेंगे कौन से rates है discount rate कौन सा लेंगे 15% लेंगे देखो मैंने लिखा हुआ including inflation है अगर ये including inflation यह हो तो मानलो excluding inflation होता तो हम क्या करते हैं 1.15 into 1.06 1.219 यहीं 21.9% तब हमारा 21.9% होता बट यह including inflation है तो हम इसे खीचेंगे किसे 15% से ही खीचेंगे समझ मैं तो यह बहुत माहिने रखते हैं यह including inflation है कि excluding inflation है आपको inflation adjusted cost of capital चाहेगा यहां पर तो income present value में खीच लेंगे अब आप simple सी बात है present value of all cash inflow कितना आएगा यह यह आएगा आपका 15% के कैलकुलेटर में कर ले चलो कैलकुलेटर में कर लेते हूं आप भी करना मेरे साथ यह नहीं मैं बोला और कर लिए आप प्रैक्टिस करोगे तबी तो एक्जाम में कर पाओगे करो मेरी मतलब अपने आप करो 148720 divided 1.15 equal M plus पर छोड़ दिया 148720 divided 1.15 के एक ही बार equal दबाना है क्योंकि first year में equal दबा के M plus में छोड़ दिया वो M plus में पड़ा हुआ है अब अपने अब लास्ट में MRC करके प्लस कर देंगे सारा फिर 155843 divided 1.15 इस बार दो बार equal दबाऊंगा क्योंकि second year से 0-3 में आने equal equal M plus कर दूँगा फिर 163394 divided 1.15 तीन बार equal दबाऊंगा फिर M plus करूँगा एक दो तीन एम प्लस कर दें क्योंकि third year से 0-3 में आने 171397 into 1.15 चार बार equal दबाऊंगा equal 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 चार बार equal दबाऊंगा कुछ बलत हुआ है calculator रूप गया है होता है कि मैं और आगे नहीं बढ़ूँगा 148720 divided 1.15 equal M plus 155843 divided 1.15 equal equal M plus 163394 divided 1.15 equal equal M plus 171397 divided 1.15 चार बार equal दबाऊंगा एक दो तीन चार एक दो तीन चार पांच बार equal दबाऊंगा M plus MRC कर दिया है यह आरा 542025 आ रहा है यह आप निकालके बैढ़ गए कि आसिजी प्रसन्ना जी सुभम जी तो है ना आप सभी निकालके बैढ़के कितने खुसी की बात है देखो कितना अच्छा लगता है 542025 हमारा आ रहा है 542025 आ रहा है और present value of all cash outflows कितना यह दो मैं पता है यह 5 lakh है एंपीवी कितना आया देखोर एंपीवी कितना आया 42025 आया ते न्पीवी दिए कोजिए पॉजिड वेथे वियुए घर पोड़्ब तो आप मुझे बता इसन एक दम अच्छे से समझ में आया की नहीं है मुझे बता टो inflation अच्छे से समझ में आया की नहीं आया आप मुझे बता दूंगा यह पता सकते हों को स्फ्लूडिंड एक्स्लूडिं इन्फ्लेशन हागे इसन बिना cost of capital क्या होगा मैं पता है क्या करूँगा मैं बोलूँगा 1.15 एक्स्लूडिंग इंक्लूडिंग इंप्लेक्शन है सम मिला के इसमें सा 6% निकाल दूँगा डिवाइड 1.06 मतलब 8.49 8.5% पकड़ की चलिए excluding इंप्लेशन 8.5% तो आप क्या करोगे 1.085 into 1.06 आप दिख्लों 15 पर्षेन एक्स्लूडिंग इंफलेशन हमारा cost of capital उसे अब अराम से निकालोगे बताई क्या यह एकदम अच्छी से समझ में आए बोलो अभी तक se capital budgeting tough लग रहा है क्या मैं वादा करतों कहीं कुछ भी tough नहीं है बहुत easy explosively capital budgeting लेशन है सब किया सारे के सारे IC इस solution को ठीक करेगे कि वो गलत है तो उसे ठीक करना ही पड़ेगा वो ठीक करेगे कुछ-कुछ जगा ऐसा है जहाँ पर मैं आपको बोलूँगा कि अप IC की हिसाब से ही जाओ IC का गलत answer ही आपको लिख किया नहीं तो कि मैं IC की exam देखेंगे बट कुछ-कुछ ऐसे question है जहाँ पर जब साफ IC को भी दिख रहा है कि IC ने गलती से गलती कर दी वो आगे suggested answer को बदल देते सच बदा रहूं वो इस type की question exam में पूछेंगे तो suggested answer को क्या करेंगे बदल दे तो मेरा ये मानना है कि आपको correct answer ही लिखके आना चाहिए बट मैं क्या करूँगा दोनों चीज आपको बताऊँगा मैं आपको ऐसा नहीं कि मैं अपने मेरा जो सोच वो आपके ठोग दूँ मैं आपको सही answer भी बताऊँगा और IC ने क्या गलत क्या हो भी बताऊँगा अगर आप मानलो मेरी बात सुनना नहीं चाहते हैं आप बोलना चाहोगी कि नहीं सर हम तो जब तक IC ठीक नहीं करेगा मैं IC के साबसे लिखना चाहते हैं तो भी चलू ठीक है आपका call है बट मैं जो बहुत सारे और भी question होंगे जहां पर मैं आपको बोलूगा आप IC के साबसे करो अपना दिमाग नहीं लगा न हम सही answer नहीं करेंगे IC के साबसे करेंगे बट कुछ-कुछ जगा ऐसा जहां पर मैं बोलूगा कि आप correct answer करो यह one of the question है जहां पर मेरे suggestion है कि आप correct answer करो IC वाल answer ना करो कि मुझे पक्का यकीन है आगे जाके वह अपना सजेस्टेट में बदल देगा वह अंसर को ठीक कर देगा यह मुझे यकीन है बाकी आपका पॉल है चलिए इलस्टेशन टू अब यहां पढ़ना स्टार्ट करते हैं ठीक है सर एक्स्लूडिंग इंफ्लेशन कंसेट फिर से रिपेट करेंगे तो अच्छा होता हूँ क्या से 15% मेरा यह कहना है कोई बात नहीं मैं एक बच्चे की क्वाईरी है तो मैं ले लेता हूँ बहुत सिंपल सी बात है मालो फॉर इंट्रेस रेट विदाउद इंफ्लेशन 8.5% होता पीना इंफ्लेशन के इंट्रेस रेट 8.5% होता और अगर मालो इंफ्लेशन जो है वो 6% होता तो बताइए देरफोर इंट्रेस रेट विद इंफ्लेशन कितना होता एक बच्चे का डाउट है फटाफट लेता हूँ 1.085 पे इंफ्लेशन चड़ेगा क्योंकि प्रिंसिपल और इंट्रेस दोनों पे चड़ेगा 1.085 प्लस 6% लेको या फिर 1.085 इंटू 1.06 लेको आप यह देखलो यह वाला आएगा हमारा कितना 1.085 इंटू 1.06 क्यारा 15 परसेंट मैं इसलिका ठीक उल्टाब करना चाहता हूँ मैं कहना चाहता हूँ कि मालो इंट्रेस रेट विद इंफ्लेशन होता हूँ जिसके अंदर इंफ्लेशन घुसा हुआ है चिपा हुआ है जिसके अंदर इंफ्लेशन 6% तो मुझे इंट्रेस रेट विदावत इंफ्लेशन चाहिए मुझे plain interested चीए जिसमें inflation adjustment नहीं हुगा है तो मैं क्या करूँगा यहापर मैं बोलूँगा चो 1.15 बेस में तो inflation है निकालना है तो जब चढ़ाएंगे inflation तो multiply करेंगे जब निकालेंगे तो divide करेंगे मुझे तो निकालना है तो मैं divide करूँगा तो divide कर दिया तो मेरा 8.5% आ गया वही तो चीज थी किसने पूछा था यह सवाल यह सवाल पूछा था उद्दब अपका क्लियर हो गया है 15% से 8.09 कैसे आ रहा है क्या कर रहे हो मैं तो समझ नहीं पा रहा है क्या कर लो अच्छा आप माइनस 6% करो ऐसे नहीं कर सकते आप 1.15 से माइनस 6% ऐसे मत करो आपने वही कि ऐसलिए आपका 8.1% आया आप डिवाइड करोगी आप दूनों में फरक आ जाते हैं आपको इंफ्लेशन निकालना है क्यों ऐसा नहीं कर सकते हैं क्योंकि जो इंफ्लेशन चढ़ा था वो 15% में नहीं चढ़ा था आपका 8.5% जो ओरिजनल था न उस पर इंफ्लेशन चढ़ा था तो कोई बच्चा गर यह करना चाहता है वो बोरेगा सर मैं ऐसी तो कर रहा हूं 1.15 म इंफ्लेशन चढ़ा था कि 8.5 में अपने इंफ्लेशन चढ़ा था आपने 8.5 का 6% इंफ्लेशन चढ़ा था तो जब आप निकालोगे भी तो 15% का 6% कैसा निकाल सकतो 1.15 से कैसा निकाल सकतो आप 1.15 से माइनस करोगे लेकिन कौन सा इसमें आपने इंफ्लेशन चढ़ा थ ता हुआ 6% किसका 1.085 का 1.085 का 6% किता 0.0651 यह माइनस करना होगा 1.15 से समझ मैं तब आपका 8.5 या फिर 8.5 आएगा यानि आप उद्धवची मुझे बता दो अभी क्लियर हुआ न आपका कि आप माइनस नहीं कर सकते 1.15 माइनस 6% नहीं कर सकते अगर ऐसा कर दिया तो आपने 15% में से 6% निकाला वो सही नहीं है अपने 8.5% में 6% चड़ाया था तो 8.5 का 6% आपका माइनस होगा यहीं 1.085 का 6% माइनस होगा आप देख लिए 1.085 का 6% जो है वो आपका माइनस होगा 0651 1.15 से माइनस का तो 1.08.9 8.5% आजाएगा अगर एकदम अच्छे से क्लियर हो गया है अगर क्लियर हो गया है तो हम आगे बढ़ें बुलो illustration 2 में आए सबका clear एकदम अच्छे से बताओ मजा आ रहा है एकदम इतना खोल के पढ़ रहे है इतना उमीद क्या था इस तरीके से इतना clearly पढ़ेंगे सबसे बताना मुझे यह उमीद क्या था आपने कि इतना clearly हम पढ़ेंगे इतने अच्छी तरीके से मलब जो पढ़ा रहा हूं मजा आ रहा है सबको समझ में आ रहा है कोई भी रटाफ्रिकेशन की जरत हो रही है हर बातों पर मैं कोई भी चीज़ होँगा नहीं कि हां multiply करो या divide करो उसके पीछे का कारण भी बताऊंगा आप लोगो ताकि आपका दिमाग खुल जाए एक दम सबको कहना है कि मत सर समझ में आ रहा है अगर समझ में आ रहा है तो मैं चाहता हूं कि यह वाला illustration 2 मैं तो करौँगी आप मेरे साथ participate करके आप पहले से इस answer बताने लग जो तब आपको लगेगा सर अब तो आईसे का question पूर है अब तो मजा आ रहा है चलो देखो illustration 2 में क्या लिखा हूँ है एक्सवजेट लिमिटेट को और requirement है एट लाग रुपेज फोर इन यूनिट इनिशली को एक मसीन वगेरा खरी देगा उसके लिए इसका initial investment जीरो तेर में एट लाग रुपेज है प्रोजेक्ट की useful life कितनी है 4 years है salvage value नहीं ले तो इससे हमें क्या समझ में आ रहा है कि एट लाग रुपेज जो आपका initial investment है 4 years की life है salvage value नहीं ले तो हर साल 2 लाग रुपेज डप्रिशेशन होगा जिसका tax benefit आपको मिलेगा depreciation 2 लाग रुपेज देखो लिखा हुआ भी है expected revenue and cost excluding depreciation को छोड़ के हमारा revenue और cost ignoring inflation inflation को ignore करते हुए inflation इसमें डाला हुआ नहीं है आपका revenue बता दिया हर साल का यह आपका इसमें क्या inflation है नहीं है इसमें inflation को adjust नहीं किया गया है समझ में आया है इसमें inflation को adjust नहीं किया गया है क्या आप समझ दो यहां पर भी inflation को adjust नहीं किया गया है आगे देखती है आपर आपका 60% cost of capital 10% इंक्लूडिंग inflation यहनि 10% में हमें क्या को adjustment करना नहीं करना क्योंकि इस पर inflation का adjustment अल्रेड़ी किया हुए बता दिया पूछा कि NPV बताओ प्रोजेक्ट का अगर inflation rate revenue और cost का अलग-अलग देखो यह रवन में revenue 6,00,000,000 प्लस 10% inflation बताया year one में 10% inflation बताया तो आप 6,00,000 को कितना पकरेंगे 6,00,000 प्लस 10% inflation adjust करेंगे तो यह 6,00,000,000 मुझे बताओ अब मैं आप लोगों के मुझे जानना चाहता हूँ आप मुझे बताओ यह 7,00,000 पे कितना लिखो मैं second year पे inflation कितना है 9% है second year पे inflation कितना है 9% है आप बताओ मुझे तो यह इहां पर आप मुझे बताईए यह कितना लिखो मैं 7,00,000 की जगा मैं कितना लिखो आप मुझे बताईए 7,00,000 रुपीज जो है यह excluding inflation है इसमें इंफ्लेशन के अजस्मेंट नहीं हुआ है second year में आपका 9% इंफ्लेशन एर वेन्यूप है तो मुझे बताईए 7,00,000 की जगा मैं कितना लिखो बच्चे का कहना है 7,00,000 नैंटीन थाउजिन पोंड्रेट 7,00,000 63,000 और 7,63,000 आया कि अधियो आप लोगेए मान कि मैं माद कि अमें गधियो आप लोगे एक दम कर रहो तो चाह गर रहें सेवन लाग्शिटीन तरी ताउचन आये गो गधियो गते जैसे बताऋ एक दम रसना ची आइढ्य ना बाकी लोग गधे या गधे जैसे बात कर रहें आप और आप लोग हरकते करोगे मैं आप लोगों को गदा बोलूँगा ठीक है अच्छा पाऊ या बुरा पाऊ कैसे होगा बताओ यह तो सेवन लाग पर इंफलेशन है यह सेकंड यह का वल्लू सेकंड यह का वल्लू में निकान ले जीरो तियर को ध्यान में रखते विए आपको रवन्यू दिया हुआ है इस पे पहले 10% फर्स यह का इंफलेशन चड़ेगा 9% सेकंड यह का इंफलेशन चड़ेगा सिर्फ 9% क्यों लगा रहो मैं समझ नहीं पार आप लोगो पहले 10% लगा फर्स यह का इंफलेशन लगाओ कि तब आएगा ना तो यहनि कहने का मतलब आ कहा से मेरे भाई है कि अकर recording है और अलगी दुनिया की खिला रहे हो अप लूग ब्रेहे अ कि अची बात करते हो है का पड़ रहे हो इस निफ जी इसापोंण किया यह 790,400 आया कैसे पहले तो मुझे यह समझा आया कैसे यह मैं यह समझ नहीं पार कैसे आया यह जो बच्चे 719,400 बता रहे हूं बता कैसे रहे मतलब मेरे तो समझ से पर है एकड़ में यह 39300 आएगा है कि इतना एगा 839 300 आएगा हमार एक दम अच्छे से समझ में आया नेक्स्ट आपका धर्ड यहरे में अब गलती मत करना गलती की कुझाइस मत करना है ठीक है चलो दीव्या जी ठीक है अब हम हमारी धर्टी पर वाप्त से आ जाईए ठीक है इधर उतर नहीं जाने है हमारी धर्टी बहुत अच्छे में यह रहेंगे बताओ एट लाग क्या होगा इस पे क्या लगा दी एट परसंट बात खतम करें देवकुपु जिससे बा करेंगे यह आएगा 1035936 बता रहे हैं कि 1035936 1035936 1035936 आया हमारा नेक्स्ट वाला भी बता दो यह एट लाग जो है अब देखो इसमें पतने एक बेनिफिट क्या है मैं अगर समझदार बच्चा होगा ना मैं बोलूगा देखो सीम एट लाग एट लाग है तीन साल का इंफलेशन लगा तो यह आने वाला है इसमें सीधा 7% लगा तो 1035936 आया है ना मेरा इस पर सीधा क्योंकि वेल्यू तो सेम है जो समझदार बच्चे होते हैं ना वो डैरेक कर लेंगे है वह डबल वन जिरेट 451 यह सलो 452 लेगे समझ में है ना समझदारी की बार बोलो समझ में आया है ना अब हम नेक्स्ट कॉस्ट वाला भी क्या मुझे बताना चलो कोई ना अभी हम क्या करते हैं हम टीबल बनाते है अपना जो टीबल जैसे बनाते है ना इलस्टेशन टू अब स्क्रीन पे देखते रहो भी जिसके बास अभी कोशन में नहीं भी हाथ में को टेंसन वाली बात नहीं देखो सबसे पहले मैं लिकूँगा जैसे मेरी हैबिट है इनीश्य इन्वेस्मनल लग में की 08 लाग पिस हमारा इननीश्ब इन्वेस्मेंट लगह रहा है एन्वर रवंद्यू एन्वल कॉस्ट एन्वल रेविन्यू हम क्या अभी जस्ट निकाले थे यह समने जस्ट निकाला था कितना कितना 660,000 839,300 839,300 इसके लाव वह 1035936 है न अब स्क्रीन पे देखो भी प्रविन जी ठीक है स्क्रीन पे देखो मज़ा आएगा मेरे साथ साथ आप भी प्रैक्टिस करो भी मलब पार्टिसिपेट करो सब अच्छा लगेगा आपको अनुवल कॉस्ट अब मुझे बता दो फटा फट से अनुवल कॉस्ट क्या होगा आप बता मुझे अनुवल कॉस्ट थ्री लाग पे टैन परसंट एक बार ही चाड़ेगा यह आएगा 3,30,000 इसमें तो मुझे पता चल रहा दूसरे वाला बता सकतो कितना होगा दूसरे वाला देखो 4,00,000 में 10%, 4,40,000 होगा फिर 4,40,000 में 9% निकाल आएगा किसे ने 479,600 क्या 479,600 यह हमने निकाला इसके बाद next आपका क्या आएगा next वाला है 4,00 तो इसमें आप टेंसन की बात ही नहीं है इस पर सीधा में लगा दूँगा 1.08,517,968 आएगा क्योंकि सेम फिगर है न स्मार्टली अगर आप करोगे तो next वाला भी आपका 4,00 तेमी है तो एक बार स्मार्टली करोगे तो 8% लगा दो के बाद का तम 559,405 कुछ गरबढ किया कि हमने मैंने calculation में कुछ गरबढ किया लग अच्छा मैंने rate इस revenue वाला ले लिया साइथ गलती से rate मैंने गलती से revenue वाला ले लिया था 12% था मैंने revenue वाला rate ले लिया पूरे गलत होगे यह sorry sorry हां गलती होगे मैंने revenue वाला ले लिया गलती से गलती होगे माफ करना 3,00,00,00 पर 12% लगाएंगे 3,00,36,000 आए गई silly mistake है क्योंकि मैं भी तो कभी student था ना और silly mistake हो सकती है practice करते करते हैं इस अब दूर हो जाएगे फिर next आपका क्या है 4,00,00,00 पर पहले 12% चड़ाओगे पहले 12% चड़ाओगे फिर आपका next year का कितना है 10% ही क्या हूँ next year 10% 1.10 वो 92,800 आएगा यह आगी हमारा 492,800 यह गलती हो गई माप कीजेगा फिर next आपका क्या होगा पते है 492,800 तो निकाला हुए अब next year 3rd year और 4th year में भी 4,00,00 तो सीधा हम 492,800 में 9% लगा देंगे 537,152 आएगा और next year हमारा क्या आएगा 8% 580,124 अब सही होगा 537,152 न आएसे ने बता करबड क्या हुआ देगो 537,172 लिग दिया कल तो यह से करबड है उनका next वाला तो 580,124 सही आया था जालो, depreciation लिख देते हैं depreciation हमें पता है हर सल 2 lakh होगा किइट लग चार सलों में कोई survived तो है नी तो हर सल 2 lakh होगा यह करने के बाद हमारा क्या आएगा PBT आएगा जो अब मुझे बताइए इसमें फिर हम tax minus करेंगे add the rate 60% है tax हो चुछ तो bet सिर्फ 40% बचेगा 60% tax I think और फिर हम क्या करेंगे depreciation add कर देंगे depreciation minus ही इसलिए क्या था ताकि benefit ले लिए सकते है न यह हमने कर दिया पता ही मुझे फटा वड़ते बताओ मुझे कितनी क्या खूब कितनी अच्छी बात है उन्हार बच्चे मेरे पास प्रसना जी तिल्कूस कर दिया प्रसना जी ने लिए ऐसी फास्ट हो रसना जी 146 वाइट सेकंड वाला बता रहे यह सही है न फिर नेक्स्ट है 328328 क्या बात पर सना जी इतना फास्ट बहुत से ही 328328 निकाल लिए फिर टेक्स 60% माइनस करेंगे तो 40% बचेगा तो मैं सीधा पैट लिखता हूँ वलने 24,000 का इंटू 0.4 49,600 है ना 146,500 इंटू 0.4 60% टेक्स देंगे ना तो 58,600 बचेगा 298784 इंटू 0.4 डेबल ओ 9514 पिर आपका 328, 328 इंटू 0.4 131,331 सही है अगर मैं गलत हूँ तो करेक्ट कर दो कि दम सही है अब अपरी शेशन एड कितना करेंगे टू लाक रुपीस जो माइनस किया था हूँ आड कर दू एक्स बेनिफिट लेने के लिए माइनस किया था यह एड कर दिया हमने और हमारा क्यास लू आगया 249,600, 258,600 3,1 3,19,500 3,31,331 यह आगया हमारा और इनीशल तू एट लाक है हमारा तो देर्फोर आप मुझे बताइए प्रेजेंट वैल्लू ओफ ओल्ल कैस इंफ्लू मुझे बता दीचें क्या करोगे अब किस से पुल करोगे अब एक्सलूडिंग इंफ्लेशन कॉस्ट और क्यों यहां पर अलग-अलग केस में अलग-अलग इंफ्लेशन दिया हुआ है तो हमारे लिए पॉसिबल नहीं होगा कि हम इस पे आप इंफ्लेशन एडजस्ट करें कोई पार्टिकुलर इंफ्लेशन होगा तब तो फिर भी हम ए तो अब मुझे बताइए क्या स्लूस क्या आएगा अब हम क्या करेंगे इन सभी को इंक्लूडिंग इंफ्लेशन आपका क्या है कॉस्ट और केपिटल टैन परशन से खीचेंगे हैं इसको बताओ कि तरह किसे ने निकाला गया 9069 डबल बतातो रहें बच्चे बहुत इच्छी बात है और और प्रेजेंट वेल्यू आफ ऑल कैस आउट फूर्ट इस इनिशल इन्वेस्ट को आपका एट कि इन पीवी कितना आया कि एट लाक वन लैक सिक्स नाइन डेवल एट तरफोर रोजेक्ट इस वाइबल प्रोजेक्ट सुड़ बी एक्सेप्ट यह हमारा पूरा परफेक्टली करेक्ट अंसर है यह हमारा प्रेफेक्टली करेक्ट अंसर है इसे मैंने बूला गंद मचाय है उन्होंने गलत किया है कि कर दिये कि उन्होंने का था मैट्रिल में कुछ गलत हुआ था इसेगा स्टडी मैट्रिल देख गलत मचा ठीक है तो था पहले वाले पार्ट में तो गलत ही है इस पहले वाले केस में तो गलत ही है दूसरे वाले में भी मुझे जहांता यहाद ही गलत था हैं रेवन्यू में इंफ्रीशन एड़र्स किया पोस्ट में इंफ्रीशन एड़र्स एंड्स किया यहरे मैट्रिय कोफिट लिख दूए है तिसमी ठेक्स बेनिफिट औन डाप्रीशेशन टू लाग पे वन लेक्ट वंडी थाउजिंड लिये रेवन्यू कॉस्ट नेट प्रॉफिट और टेक्स माइनस किया इन्होंने नेट प्रॉफिट अफ्ट टेक्स आया उसमें टेक्स बेनिफिट डाला मतलब वापस करने की बाद गलत किया है कि उन्होंने नहीं ठीक है कुछिन नमर टू तब ठीक कर दिया उन्होंने पहले गलत था मुझे याद है और वन दो गलत क्या हुआ यह वन तो मैं अभी भी शोर हुआ गलत ही है रशिशन वन भी कर लि Almost situation और वटापच से कि आपको करने को दू अभी मैं saturationन वन बताओ आपको करने को दू कि क्या करे सब बफर हो रहे है नहीं बफर तो नहीं होना इचाहिए बाद कि बच्चे बच्चे बदा ही बफर हो नाची मेरे जिस बाकियों का कहने बफर नहीं हो रहे है जो लोगे काम करते हैं कि लिए सेशन वन भी लगी हाथ करी लेते हैं आपको एक्जाम में सही ही करना पड़ेगा आप ये समझ लीजिए एक्जाम में आपको सही ही करना इसमें भी सही कम करेंगे इनिशल आउटले 40 था हुचिन है एन्वल रेवन्यू विदाउद इंफलेशन बोला एन्वल कॉस्ट भी विदाउद इंफलेशन बोला सेलवेज नहीं है यूस्फूल है और आपका टेक्स रेट 50 परसें ने कॉस्ट और केपिटल इंक्लोडी इनिशल इन्वेस्मेंट हमारा 40 था हुचन जीरो थेμल में लगा एन्वल रेवेणिउ तब कॉस्ट जल्दी जल्दी कर लेते हैं सोच के करतें और भी करके निफ्टा देंगे एन्वल रेवन्यू एन्वल कउस्ट रेवन्यू कितना 30 था हुचिन में इन्फलेशन डालना पड़ेगा जी हाँ कितना 10% का inflation बोली दिया न तो 10% का inflation डालेंगे 30,000 आपका revenue है इस पर 10% डालेंगे तो कितना आएगा 33,000 आए next year 33,000 में फिर और डालना पड़ेगा 1.10 36,300 2 साल का inflation अज़स्ट हो फिर इस पर वापस से हम कर देंगे 1.10 39,930 comparatively easy है पिछले वाले कोश है 43923 यह हमने लेख दिया हापर आप साथ खतम करो मेरे साथ साथ ठीक है यह हमने किया annual cost आप मुझे बताती है annual cost कितना है 10,000 excluding depreciation आपका 10,000 है तो 10,000 तो नहीं होगा 10% inflation चड़ाना पड़ेगा यह 11,000 होगा और यह होगा 12,100 होगा मैरे ख्याल से 11,000 into 1.10 होगा into 1.10 13,310 into 1.10 1.46 41 यह मने लिख दिया है depreciation भी साथ साथ लिख देते हैं depreciation कितरा होगा 40,000 का initial outlay salvage कुछ है नहीं useful है 4 years है तो हर सर 10,000 का ड़ापड़ी ICA ने इस पे भी inflation चड़ा दिया ICA का अंसर पता है कम match करेगा जब अब 10,000 में भी inflation चड़ाओगे ICA ने ऐसा गरबड किये हमारा क्या आएगा PBT आएगा कितना यह 12,000 है इसमें tax हम minus करेंगे add the rate कितना percent है 50% है 6,000 हम minus करेंगे तो pet आजाएगा हमारा बाकी का बताती जाओ 6,000 आएगा फिर depreciation एड़ कर देंगे कितना charge कैएथ है 10,000 यह एड़ कर देंगे 16,000 हमारा आगी हमारा फिर उधर अब मुझे बताते जाओ ICA करके यह cash loss होगी हमारा 40,000 तो है cash loss होगी अब मुझे इधर बताते जाओ ICA करके कितना आ रहा है 13310 क्या बता रहो इसका बता रहो क्या बता रहो 36 में 24,200 14,200 होगा 24,200 मैनस 14,200 होगा फिर next वाला होगा 29,9,30 19,16,620 16,620 होगा अमेरी बताओ ना यार क्या कर रहो सपना जी अपनी दुनिया में फोई भी है अजीब होगारी बाते बता रहे है depreciation माइनस करना है यह माइनस यह पहले तो माइनस करेंगे यह बाद में एडविक करेंगे 14,200, 16,620 साहिए न फिर next वाला बताइए 33,923, 33,23, 19 19 200 सम्थिंग आएगा 19,282 बार है 19,282 बार है अब टेक्स इसमें से माइनस करेंगे इसका आदा 7,100 8,310 और यह आजाएगा 9,500 9,641 यह होगा क्या 9,18 19 यह होगा मेरी खाल से यह आएगा 7,100 8,310 9,6400 देख लीजेगा एक बार आप और इसमें हम 10,000 एड़ बे कर देंगे तो डापटीशेशन है यह होगा 17,100 13,310 19,641 इन सबको हम क्या करेंगे 12% से खीचेंगे पॉस्ट ओप कैपिटल इंक्लूडिंग इंफ्लिशन जो हमारा है 20 तो था 12% से खीचेंगे Therefore आप बताएए Present value of all cash 12% से करने पर कितना आएगा Present value of cash तो हमारा इनिशली तो 40,000 लग रहे है और जो future में कमाएंगे उसकी Present value मुझे चाहे 5343 3 ले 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 लेते है 534333 ले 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 तो Therefore हमारा क्या आएगा NBV 134 NBV That's all बात खतम NBV आ गया Therefore हम बोलेंगे project should be excellent क्या बोलेंगे प्रोजेक्ट को मेरे भाई एकसेट करो सब कुछ परफेक्ट है को दिक्कत वाली पात नहीं यहां पर बताओ परफेक्टली एकदम अच्छे से हो गया यह वाला कुशन भी अई से मैं आपको अंसर मैच कराना है आप डापडी शेशन में इंफ्लेशन चड़ा होगी उन्हों ने एक का कैस लो निकाल लिया तो उसपर इंफ्लेशन चड़ा के दूसरे का बता रहे हैं तो कि मेरे ख्याल से सही नहीं और भी तो कि पूरा ही गलत कर दिया उन्होंने सच गलत किया उनका अंसर गलत करने की वज़े से गलत आएगा सेवेंटीन सिक्स थाटीन नहीं नहीं आ रहे हैं पर्ट रियल में थाटीन पूर थाटीन एंपीवी प्रोजेक्ट शुट भी एकसेप्टेड तो मैंने इंफ्लेशन से रिलेटेड चीज एकदम अच्छे से क्लियर करा दिया है अब हम आगे पता फृर्दर एनलाइस से से शेखेंगे यह हमने एकदम अच्छे से क्लियर कर लिए एक सेट मुझे दू रिस्क अनलाइ आगे हम बढ़ते हैं अलग-अलग टेक्नीक से जिसके बारे में हमें डिस्कस करेंगे करना है मैं लिखता हूँ टॉपिक नया टॉपिक है टेक्नीक्स ऑफ बसके लिए इसके अलग-अलग प्रकार की टेक्नीक है पहले वाला टेक्नीक है स्टेटिस्टिकल टेक्नीक कि इसी है तर समझ में आएगगा तो अब कि अंदर आते हैं अबबिबिलिटी वारियन्स और स्टेंडर्ड डवीशन और वो एफिशेंट और दूसरा है पॉन्वेंशनल टेक्नीक्स समझाओंगा मैं आपको टेंसन ना लो तब समझाओंगा और बहुत इजीली समझ में आएगा कॉन्वेंशनल टेक्नीक्स देखें यहाँ पर हम डिसकस करेंगे रिस्क अड़ेस्टेड डिसकाउंट रेट यह सब अभी बस अभी आपको मुझे पता आपको कुछ पता नहीं होगा बहुत ही कम बच्चों को पता होगा और एक है अभी में इसमें कुछ नहीं लिए तो अभी फिलाल हम बात करेंगे किसके बारे में पता है स्टेटिस्टिकल टेक्निक्स के बारे में फिलाल बात करेंगे कि अब पोस करो पांद के चल्दों में दूरिंग फिर्स्ट यहर मालों मेरी बात ध्यान से सुनों परस्ट यहर में एक्सपेक्टेड कैस्ट फ्रूट जिसे आपने देखा हमने यह जो cash flows लिया था यहां पर हमने कहा था ना revenue हमारा 30,000 होगा cost हमारा 10,000 होगा ऐसे करके हमने cash flows निकाला यह actual cash flows निकाला है यह हमारा क्या actual cash flows नहीं है यह तो सारे expected cash flows हमें समझ में आ रहा है यह तुम future को predict कर रहे न क्या हो सकता मैं नहीं पता क्या पता future में अलग-अलग प्रकार के cash flows हमें नजर रहा है जिसमें से हमने को एक average cash flows निकाला जैसे आपने revenue हम पर पकड़ा है कि 30,000 का हमारा revenue हो सकते है यह तो expected है हम तो आज zero tier में बैठे बैठे यह decide कर रहे कि project accept करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए आप बताए इस project में risk है कि नहीं है अब एकदम simple सी बात मुझे बताओ क्या इस project में risk है कि चाहिए इस साल में साधी कर लेंगे इतने पैसे जमा कर लेंगे यह हो जाएगा वगेरा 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 प्लैनिंग करते हैं अच्छा लग रहा जोइन करके मज़ा तो आ रहे है पर जो आपने से जोइन करते समय प्लैनिंग क्या था जो आपने सोचा था वह हुआ क्या वह जनों के साथ वह भी तो बहुत जनों के साथ नहीं भी हुआ तो आप यहां पर यह समझ लो अभी scenario sensitivity वगेरा के बारे में बा अब को यह समझाया कि हम यह सभी चीज़े प्रेटिक कर रहे तरूरी नहीं होगा तो यह जो मैंने मान लो for example यह cash flow जो मैंने प्रेटिक किया है यह क्या पता है अलग अलग मैंने प्रेटिक करके निकाल है 16000 मैंने सूचा होगा अगर मान लो market में बूम रहेगा आगे जाके तब हम 70,000 क्या पता है cash flow generate करें market का average रहेगा growth बहुत जादा नहीं होगा average market में work करेगा तो मोलेंगे 50,000 cash flow होगा market में अगर crisis आ जाएगा तो cash flow और कम होगा जिसे हमने देखा था demonetization के वक्त, covid के वक्त उस वक्त में market में crisis चल रहा था तो उस वक्त बहुत सारी company नों cash flow generate ही नहीं किया उस वक्त cash flow कम भी हो सकते अगर market boom में रहेगा मालो ठीक है लोगों के पास पैसे होंगे खर्च करने के लिए तो भी लोग है जो आपके consumer है उनके पास available पैसे रहेंगे खर्च करने के लिए तो जादा खर्च करेंगे हमारी से जादा बढ़ेगी तो अलग अलग factors हो सकते अलग अलग situation हो सकता है अलग अलग scenario हो सकता है यहाँ पर मैं बोल रहा हूं कि मालो different scenarios है मैं लिखता हूं यहाँ पर scenario हो सकता है अपका best scenario भी हो सकता है अपका better scenario भी हो सकता है तो वर्स्ट सिनारियों भी हो सकता है चार अलग अलग सिनारियों में अलग अलग कैस्ट हमने यह सोचा मान लीज़े फॉर एक्जम्बल अगर बेस्ट सिनारियों होगा ना अगर बेस्ट सिनारियों होगा तो मान लीज़े चार अलग अलग सिच्वीशन इसमें नेगेटिव भी हो सकता है मैंने नेगेटिव रखा नहीं यह चार अलग अलग सिनारियों के कैस्ट अब अब विशनी बात थे हम प्रोबीयोग犁टी भी पता सकते हैं जासर हम यह भी हो सकते कि सबकी प्रॉद्बियीटि अच्छा में बगएट Nagjer और यहां दिए कि हमने expert से discuss किया और हमने पता किया कि मालू हमें लग रहा कि best scenario होने का chance तो just 15% है कि हमने माना और हमने माना better scenario होने का chance जो है तो मैं थूरा सा अलग लेता हूँ 20% मैं कह रहा हूँ कि best scenario होने का chance 20% है better scenario होने का chance 40% है better scenario होने का chance happened थीके 45% good scenario होने का chance 25% इर हमने लग अलग अलग Oczywiście में अलग अलग है probability यह अलग होने का chance है है तो आप बते कि हम एकस्पेक्टेड कैसakah लोस नहीं निकाल सकते फिरόये एक सिंगल कैस्पेक्टेड कैसे ओनिकाल सकती हैं कैसे कैसे हम बोलेंगे कि 70,000 भी हो सकता है 55 में हो सकता है फूटीफाइज भी हो सकता है फ्यूचर में और इनकी probabilities दी हुई है, तो probabilities को ध्यान में रखते हैं, हम expected निकाल लेंगे, हम बोलेंगे 70,000 का 20%, 14,000 ले लिया, 55,000 का 45%, 24,750 ले लिया, 45,000 का 25%, 11,250 ले लिया, और 25,000 का 10%, यह निए 25,000, ले लिया, तो आप बते ही, therefore expected cash flow क्या होगा, 14,000 plus 24,750 plus 11,250 plus 25,000 कुछ गरबर होगा है, 52,500 होगा, मैंरे काल, 34, 38, 39, 52,500 expected cash, 52,500 अब एक बात बताओ मुझे, मेरे मालो में Chartered Accountant, एक Client मेरे पास आया, Client ने मुझे बोला कि, जो मेरा प्रोजेक्ट है, उस प्रोजेक्ट मैं मुझे बताई ना, कि expected cash flow मेरा हर साल क्या होगा, इस बात बोल जाओ, अब पता है Client क्या बोल रहा है, Client बोला कि, इस बात की गैरंटी दे सकतो, 52,500 होगा, मैं बोलूँ है, नहीं, मैं गैरंटी ने दे सकता, यह तो expected है, क्या इसमें risk है या नहीं, क्या मैं 100% confirmation के साथ बोल सकता हूँ, कि 52,500 ही cash flow होगा, मेरे भाई 100% तो छोड़ो, आपका यह 52,500 चारो situation में निदिन नजर आ रहा है, हमने तो इस चारोगा एक average expected लिया हमने, जो सकता है, तो कहने का मतलब यह risk है, इसके अंदर हा या ना, इसके अंदर risk है कि नहीं, आप मुझे बताईए, इसके अंदर risk है, कितना risk है, आप मुझे बताऊ, कितना risk है इसके अंदर, तो में निकानला पड़ी हो, जिसे अगर मानलो for example, एक और बाद आपको बताता हूँ, मैं एक और example लेता हूँ, मानलो situation ऐसा होता, कि best scenario में भी cash flow 52,500 होता, हम बोले हैं, better scenario में भी cash flow 52,500 होता, good scenario में भी cash flow 52,500 होता, और versus scenario में भी cash flow 52,500 होता, और ऐसे situation में जब आप cash flow निकालोगे, तो 52,500 होता है, आप दिखलो 525,0 यह नहीं 11,000, 10,000 हो गई है, 52,500 into 0.45, यह 23,625 है, 52,500 into 0.25, 13125 है, और 52,552, आप देखलो यह 52,500 हो, तो मैंने दो अलग information रखा देखो, यहाँ पर और यहाँ पर, यहाँ पर मैंने क्या बोला, कि हर scenario में 52,500 होगा, और expected cash flow में ने क्या बोला, 52,500 होगा, आप बताओ, यहाँ पर मैं guarantee दे सकता हूँ, कि 52,500 होगा, जी हाँ यहाँ यहाँ पर मैं guarantee दे सकता हूँ, मैं बोलूँगा, कोई भी scenario हो, आपका 52,500 का ही cash flow, यहाँ पर कोई risk involved है, कोई भी प्रकार का risk involved नहीं है, क्योंकि यहाँ पर every situation में, same figure है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, कोई भी risk नहीं है, इसलिए वहाँ पर आपको interest rate, यह return भी जो मिलता है, वो risk free मिलते हैं, उसमें कोई भी risk का adjustment नहीं होता, बहुत दिक कम मिलता है, risk free rate ही मिलता, यहाँ कोई risk ही नहीं है, यूजरी, लेकिन आप किसी भी business में, project में investment करोगे, तुँ वहाँ पर risk होगा, वहाँ पर आपको इस प्रकार नहीं देखने को मिलेगा, तो वही आप मुझे बताईए, कि यहाँ पर हमने देखा, यहाँ पर मैं बता रहो, कोई risk नहीं है, बट यहाँ पर मेरा risk है, और यह risk क्या है, कितना है, वो हम निकालना भी सीखेंगे, ऐसे तो मैं portfolio में, आपको detail में सीखाऊंगा, risk निकालना, एक एक चीज़ों पर detail से बारे किसे हम सीखेंगे, risk कैसे निकालना चाहाँ, तो वहाँ पर हम सीखते हैं, बेसिकली, variant सीखते हैं, standard deviation सीखते, covariance सीखते, और भी हम weights of minimum rest portfolio, बहुत चीज़े सीखते हैं, बहुत सारी चीज़े हम सीखते हैं, वह हम portfolio में सीखते हैं, बट यहाँ पर भी कुछ कुछ चीज़े, कुछ कुछ चुटी चुटी बात हैं, जो मुझे आपको बताना है, हलका फुलका में यहाँ पर भी घ्यान दूँगा, बाकि पुलर डिटेल में portfolio में सीखेंगे, यहाँ पर भी जितना नीड है उतना तो मैं आपको बताऊँगा, आपने एक बार तो इस बात साब संतुस्ट हो गए कि हाँ सर, रस्क तो है यह मैं समझे तो अब हम निकालेंगे रस्क, चैल्कुलेशन आफ रस्क इंवाल्ड, और अब आपको रस्क निकालना, आप देखिए, चार सिच्वीशन हमें दिखा, 70,000 भी हो सकता है, 55,000 भी हो सकता है, 45,000 भी हो सकता है, और 25,000, जिसका हमने एक्सपेक्टेड कैस्ट लो, अवरेज एक्सपेक्टेड कैस्ट लो अगर हम बात करें, तो हमने कितना पकड़े हैं, कि 2,000, probability है, कितना, 0.20,0.45, 20% माला, 0.20, 45% माला, 45 by 100, 0.45 हो जाए, और 0.25, 0.10, तो हमारा probability होगा, तो अब मुझे आप बताइए, तो इस ही हमने किया, कि हमने इस ही में तो probability निकाल कि यह निकाला, अब हम बताए क्या निकालते हैं, gaps निकालते हैं, gaps मतलब risk का निकालते हैं, देखो मेरी बात सुने, हमने पकड़ा है, हमने तो अपने client को बताया है, कि देख तु जा घर, तेरा expected cash flow 52,000 फाइविनिट होगा, बट रियल में 52,000 फाइविनिट तो दिखी नहीं रहे, रियल में तो 70,000 होगा, या 55,000 होगा, या 45,000 होगा, या 25,000 होगा, तो आप मुझे बताए, अगर हमने client को बोला है, 52,000 फाइविनिट होगा, लेकिन अगर 70 था हो जिन हो गया, तो risk है, आप बोलोगे, सर कहां risk के फाइद है, risk है यह, क्या आप बतला भी risk होता है, क्योंकि यह जो हमने निकाला है, यह बड़ा और छोटा figure का बीच का निकाला हमने, क्योंकि यह जब भी आएगा ना, इसमें इसका बड़ा figure भी होगा, छूटा figure भी होगा, उन दोनों का बीच का है, तो कि average आएगा आपका, तो आपका जो risk होता है, वो favorable हो या unfavorable हो, वो risk ही होता आप, बाखे detail में portfolio में सेखेंगे, तो यहाँ पर मुझे बताए, यह gap हे की नहीं, risk हे की नहीं, यह सर रस्क है आपकर, risk में favorable है, unfavorable है, वो बाद में बात करेंगे, पर रस्क तो है, देखो हमने client को बोला, 52,005 इनिट, बट अगर 70,000 हो गया, तो gap कितनी का, risk कितनी का, हम बोलेंगे sir, 17,005 इनिट का gap है, अगर 70,000 हो गया, तो मतलब इसमें gap, favorable risk है, क्योंकि इसको भी हमने, इसकी मदद से, इन सब को base में लेते हुए, हमने निकाला था, 52,005 इनिट, 70,000 हुआ, तो 17,005 इनिट का gap है, risk है आपका, लेकिन वहीं सोचो, अब आपको एक बात बतारों है, अगर मालों हम यह लेते, और इसका भी average, 52,005 इनिट होता, तो मोलते हमने तो client को बोला, 52,005 इनिट, और अगर 52,005 इनिट हो गया, तो gap ही नहीं होता, तो अगर मैं इन data को करता, तो को gap ही नहीं आता, बट यहाँ पर तो instead of 52,005 इनिट, यहाँ पर 70 है, बट हमने client को बता है, 52,005 इनिट, यह निए आपका गया आपा रहा, 17,005 इनिट का, यह रस्क यह रस्क आपका, second वाले में कितने का रस्क है, देखो, 52,005 इनिट को बताया, अगर 55,000 हो गया, तब भी दिखकत है, तब तो unfavorable रिस्क दिख रहा है, मुझे कितने का, 7,005 इनिट का unfavorable, और इसके बाद, next आपका 25,000 अगर हुआ, मैंने तो client को 52,005 इनिट बताया, अगर 25,000 हुआ, 27,005 इनिट का unfavorable, ठीक है, मैंने gap निकाल लिया, अब दिखो, यह जो मैं unfavorable लिख रहा हूँ, इसको मैं sign देता हूँ, यह माइनस पे रहेगा, यह माइनस पे रहेगा, यह plus, तो क्योंकि favorable रिस्क जो है, प्लस में रहेगा, क्योंकि जो हमने client को बताया, expected cash दो, उससे जादा है, मतलब plus का symbol आएगा, और कम है, मतलब minus का symbol आएगा, बट मेरी बात ध्यान से सुनो, यह सारे risk है, यह सारे risk है, आप यह नहीं बोल सकते है, plus वाला है, तो अच्छा risk है नहीं, risk मतलब gap, gap मतलब risk है, or fluctuation, और यह सारे risk ही आपके, जाए favorable हो, यह unfavorable ही यह सारे risk है, और आपको पता है, यह जो risk है न, यह risk हमेशा 0 आएगा, अगर इसकाम average करेंगे, अगर मैं plus minus को ध्यान में रखो, तो average करूँगा, तो 0 आएगा, आप करके देख लो, 17,000, आप एहसान मत कर सकते, इसका total divided by something कुछ नहीं करना है, आप यह देखो, 17,005 विनिट पे 20% लगाओ, यह gap है, अगर मैं gap का average gap निकालो, मैं बोलूँगा, 17,005 विनिट पे 20% लगाओ, कितना आएगा, 35 विनिट आएगा, प्लेस में, दूसरा, 25 विनिट का gap का, 0.45 विनिट अगर हम करें, तो कितना आएगा, डबल वन टू फाइव, यह भी अपका प्लेस में रहाएगा, दूसरा, 75 विनिट नेगेटिव है, इसका 0.25, जाएगा, माइनस 187, नेक्स 27,005 विनिट, नेगेटिव का 10%, 2750 है, माइनस 2750, आप देख लो, इनको प्लस वाले को ट्रोडल करेंगे, कितना आएगा, 4625 आएगा, माइनस वाले को भी करोगे, 4625 भी आएगा, प्लस माइनस, कैंसल 0 ही आने वाला, क्या पर 0 आएगा, क्यों 0 आ रहा है, उसके पीछे भी कारण में बताते था हूँ, क्यों, क्योंकि आप ने ये जो निकाला है, एवरेज निकाला इन सभी का, इनका जो गैप होगा, उसका आवरेज तो 0 ही होना है, क्योंकि ये कहीं पर बीच में, इसका उपर की भी value होगी, कि इसकी नीची की भी value होगी, दोनों का आवरेज तो 0 ही होना है न, कि कहीं न कहीं बीच का गैप है, तो उपर का गैप, नीचे का गैप मिला के, क्या होगा, 0 ही होगा, ये आपको समझना है, लेकिन मैंने जैसे आपको बताया, हमें क्या करना चाहिए, पताया है, हमें ये करना है, हम इन सबको plus minus माने नहीं, हम सबको plus माने नहीं, हम सबको risk मानेंगे, तो देखा ज़िए तो ऐसे भी करा जा सकता था, कि हम इन सबको positive मानते वे सबको gap मानने, बट जब model बनाया गए, तो बोला गए, तो negative negative becomes positive, जिसने अगर मैं 75 minute मेरा negative है, इसको मैं multiply कर दू, 75 minute negative, minus minus sign कट हो जाएगा, plus sign आ जाएगा, तो एसी लिए हम क्या करते, gap square करते, जिससे आपका minus sign हट जाएगा, minus का sign हट जाएगा, मतलब favorable और unfavorable वाली चीज हट जाएगा, तो इसके लिए हमें क्या करना होते है, हम क्या करेंगे, gap square करेंगे, जो आपका gap है न, इस gaps को पता है, क्या कहते है, x minus x bar भी बोल सकते हैं, यह आपके x की value है, और इसे हम क्या मानते हैं, पता है, x bar बोलते हैं, वो बाद में आप सीख जाओगे, अब भी फिलाल आप ऐसे समझो, gap square करेंगे, 17,500 का क्या करें, बताएं, 17,500 का square करेंगे, x 17,500, बहुत बड़ा figure आएगा, 3062500, यह हमने करेंगे, next, 25 minute x 25 minute, 625, 625, 75 minute x 75 minute, 5, 625, 0, 00, 27,500 x 27, 5 minute, 75, 625, 00, 00, यह मैंने gap square निकाला, तो अब इससे मैं क्या समझता हूँ, देखाँ, मैं बोलूँगा, पता है, मेरे लिए यही काम की चीज, यह मेरे लिए काम की चीज नहीं है, यही मेरे लिए variance है, यही मेरे लिए risk है, यह मेरे लिए risk है, यह मेरे risk है, जैसे मैंने बोला, अलग-अलग सिनारियों में, best, better, good, worst, तो जैसे मैंने अलग-अलग सिनारियों का cash flows बताया था न, अलग-अलग सिनारियों का cash flow से, मैंने एक average cash flow निकाला, probability लगा के, वैसे अलग-अलग सिनारियों का मेरे risk भी आ गया, तो यह जो variance है यह individual risk है, individually अलग-अलग सिनारियों का, यहींने best scenario का risk यह हो गया, better scenario का risk यह हो गया, good scenario का risk यह हो गया, versus scenario का risk की हो गया मतलब individual variance है अलग-अलग scenario का risk कही है क्या है अलग-अलग scenario का risk हम individual variance कहते हैं समझ में आया अलग-अलग scenario का risk है एक बात बताओ जब आपने बहुत सारे अलग-अलग cash flow से expected cash flow निकाला था probability लगा के individual cash flows में probability लगा के आपका एक expected average cash flow आया था वैसे अगर में individual risk अगर मेरे से client पूछेगा कि बता risk है मैं बता दूँँगा देख तेरा best scenario में तेरा ये risk है तेरा better scenario में ये risk आ रहा है gap तो gap यानि risk तेरा good scenario में ये risk आ रहा है तेरा versus scenario में ये risk आ रहा है हम इसका average कर देंगे कैसे करेंगे ये individual risk में probability लगा देंगे तो आपका क्या आ जाएगा आवरेज रिसक आ जाएगा आपका और उसी क्या कहते है बता है वारियंस कहते है मैं लिख देता हूँ यहाँ पर average variance कि उसी को में variance कहते है average variance और जिसम सिगमा स्क्वाइर एक्स भी कहते है सिगमा स्क्वाइर एक्स तो यानि करना कुछ नहीं हमें हमें ये जो amount है इस पर ये probability लगाना है individual variance में probability लगाएंगे और individual variance में probability लगाएंगे क्योंकि हम बोलेंगे ये risk होने की probability 20% है ये risk होने की probability 45% है ये risk होने की probability 25% है ये risk होने की probability 10% है तो उसी से हमने क्या किया एक average risk निकाल लिए एक average variance निकाल लिया वही average variance हमारा क्या होगा तो मुझे बताइगी आभरिज वरेंस क्या बताओ मुझे आप क्या मुझे बता सक्तों जल्दी से बताओ मुझे किया आई मुझे जल्दी से बताओ कि ने बताओ मुझे आप ऊचुने मैं नहीं करूंगा इस पे क्या करोगे ये probability लगाओगे इस पे लगाओगे into this ये into this ये into this और आपका आ जाएगा जैसे इन सब में हमने probability multiply करके ये निकाला था वैसे gap में भी probability multiply करके निकालेंगे तो आया क्या नहीं आया बताओ बताओं मुझे जल्दी से बताओं मुझे लेट ना करो 15375 00 00 बताया किसे निया ये आया एकदम अच्छे से अब बता हम client को क्या बोल रहे हैं हम बता हम client को ये बोले देख तेरा expected average cash flow जो है 52,500 तेरा expected average risk जो है जिसे हम variance भी कहते हैं स्क्राइब को बता है क्या बता रहे हैं है 15375 00 कि आपको पता है क्या हो वह क्लाइन हुए वह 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 वाला मैं मुझे नीजी ना मैं जा रहा हो मरने के लिए वह पागल हो गया वह बहुस हो गया क्या पागल बात कर रहो अब हमारा च्छोटे मुटे आदमी च्छोटा मुटा धन्दा कर रहे है सेवेंटी थाउचन फिप्टी फाउचन फुटी फाउचन हमारे इसका टोटल भी करें तो उससे भी जाद आप तो रिस्क बता देरो बेवस होगी है पता है यह गंटा लगा उसे उठाने में में मेरा क्यास फ्लो होगा फिप्टी टू थाउचन फाइव इनट का और आप हम पदल है क्यूंकि हमने नेगटी पोजिटिव को leftover करने के लिए हमने क्या क्या क्र अठाइब को ब्लात की और इन सबको प्लस लेकर प्रभाइबिक लगा देते हैं सीधा ब cohort के लिए अब शीधे स्व ticket teammates कर रिखर स्था क्रीविनेट करें गरभ्ण योणने स्कूरल क्यों किया मैनष कलें आप ली आप सीधा भी तो मुझे बताइए अगर हम absolute terms में सभी को plus माल लेते तो ऐसे situation में हमारा risk क्या होता है individual risk ही होता 17,500 best scenario में risk होता है 25 minute better scenario में risk होता 75 minute आपका good scenario में minus plus को ignore करेंगे absolute terms में क्योंकि risk मतलब risk चाहे plus हो या minus हो और आपका 27,500 आपका risk होता absolute terms में और इस पर फिर क्या करते है यह probability लगा के हम बता देते हैं कि average risk क्या होगा तो यह बार करो 17,000 यह बार निकालते हैं 17,500 इन्टू 0.2 कितना आएगा 35 मिनिट आएगा 25 मिनिट इन्टू 0.45 यह कितना आएगा double one two five आएगा 75 मिनिट इन्टू 0.25 यह आएगा 1875 और लास्क है 27,500 इन्टू 0.10 इन्टू 0.10 कितना आएगा 35 मिनिट प्लस 1125 प्लस 1875 प्लस 2750 यह आएगा आपका एराउंड 9250 9250 का आएगा हमारा risk है यह 9250 का risk आता हमारा हम भोल देते हैं 9250 का risk है लेकिन हमने यह ऐसे क्या पर ऐसा करना नहीं है कभी भी हम ऐसा नहीं करते हैं यह जो मैंने 9250 निकाला approximately 9000 मानों 10 अप्रॉक्सिमेटली 10,000 का risk आता अगर absolute terms मिलेगा बट हमने square करके यह risk निकाला यह risk अपनी जगा में सही है लेकिन यह क्लाइन को क्लाइन का दिमाग गुमा देगा और इसलिए एक standardized form निकाला गया बुलागे कि यार यह दिक्कत करेगा क्लाइन को मुसीबत देगा क्लाइन को समझ में नहीं आएगा वो चक्कर खाकी किर जाएगा नेसेसरी आप यह काम करो क्लाइन को एक standardized form में बताओ standard deviation बताओ standard deviation और कुछ नहीं standardized form में वो क्या कहता है पता है आपका standard deviation standardized form में रियल में रिस तो यही है जो आपने निकाला standard deviation क्या कहता है पता है जो आपने variance निकाला था न सिग्मा स्क्वार एक सुक्तो रूट कर दो आप क्यों रूट कर दो पहले आपने square क्या था न रूट कर दो आप तो यह आपका क्या है पता है रूट ओवर 15375 0000 रूट कर दी आप 15375 0000 क्या रहा है 12399 12390 अब जाके सास में तेरी सास है आपको बते हैं अब क्लाइंट बोलेगा सास में तेरी सास मेली तो मुझे सास है ना तो अब यह को यानि हम बोलेंगे कि देख क्लाइंट चक्कर खाने की जरत नहीं है तेरा एवरेज कैस फ्लो यह फिटी टू थाउचें फाइंट और तेरा रिस्क जो है वह तेरा स्टेंडरडाइस वर्म में हम तुझे बता दे रहे हैं है ना पडोस की दिया में आपके लिए ताजा ताजा गरम गरम स्टेंडरडाइस वर्म में तेरा रस्क जो है 12399 यह हमने रि पहले स्क्वाइर किया था अब एक सिंगल फिगर को सिधा रूट कर दो सिधा रूट करोगे आपका स्टेंडर्ड अविशन तयार है बताओ क्या यह समझ में आया हां या ना मुझे बताओ क्या यह समझ में अगर आप घर पे बैठके इसी प्रकार से यह वाला करोगे इसक सब्सक्राइब सब्सक्राइब गुड और वर्स इसमें मैं क्यास फ्लो लेता हूँ 50 1000 और 3000 50 और जान मुझके में प्रॉबिलिटी अबर दूस सबका बराबर लगता हूँ 51,000 प्रस 53,000 प्रस 51750 प्रस 53250 अच्छा 52,250 हो रहा है ना 500,000 बढ़ाना अपको 1000 किसमें बढ़ा है यह मैंने कर दिया 52,000 प्रस 53,000 प्रस 51750 प्रस 53250 इवैड बैफ फूर 52,500 आप देख लो सब में प्रॉबिलिटी लगाओगी न अगर आप चलो यह भी बताई देता हूँ साथ साथ ही बताता हूँ आप ओमवर्ग नहीं देता हूँ तो आपका एकस्पेक्टेड कैस्ट लो पता है कितना आएगा 52,500 आए अब देख लो बट इसमें उसमें फर रहक है देखे यहाँ पर भी हमारा 52,500 आया एकस्पेक्टेड कैस्ट लो पर इसमें गाप्स बहुत जादा है सब्मक्रमी सब्मक्राइब नहीं कीतना उसमें आपका बहुत ल मेटूना था एकस्पेक्टेड की可以 बोल सकता हूं क्योंकि यहां पर gap जादा नहीं जादा नहीं जैसे इसके लिए में एक example लेता हूं विराड कोली का और विरंदर सेवाग का example लेता हूं में विरंदर सेवाग भी खतरनाक कभी 300 बना देगा हूं कभी 264 बना देगा और कभी 10 में आउट हो जाएगा बट विराड कोली का consistency है उसमें आप देखना वह यूजवली क्या करता है पचास साथ सो एक सुद्स एक सो बीस यह नहीं वह कोई consistency में करते हैं कि किसमें जाता है हम बोलेंगे रोज सर्मा में रिस्क जाता है रिस्क किसमें कमें वैसे आप देखो वैसे लिएक और अगर विप्ते थाजिन विनिट्वा थो गिएम कितने का भी अए आपका ग्याप आया अब इसको हटाने के लिए रहे में आप स्कॉयर कर देता है यह एक ग्यांस मुत्याऌ होगा मेरे क्या जाते तू लाक तुटी धाउजिन होगा और यह सेवन फिप्टी इंटू सेवन फिप्टी 562500 यह आ है हमारा अब इस पर हम क्या करेंगे probability लगा देंगे probability बराबर की तो मैं सिध्य टोटल डिवाइट पर पोर कर सकता हूँ क्योंकि बराबर की probability है इन टू पउट तू फाइव इन टू पउट तू फाइव अलग अलग करने की जरद depression कर सकतो वैसे वह अंसर सेम ही आएगा क्योंकि बराबर probability में आप एक एक करके probability लगाओ या फिर total divide by 4 कर दो अब यहाँ पर तो अब देखे 2,50,000 plus 2,50,000 plus 5,6,25,00 plus 5,6,25,00 divide by 4, 4, 0, 6, 2, 5, 0 आ रही है यह आ रहे क्या, divide by 4 करेगा कौन, अच्छा कर दिया न 5,5,10, yes 5,00 plus 5,6, 5,00 4,06,25,00 यह हमारा क्या होगे average variance होगा therefore sd क्या होगा root over 406,25,00 कि देखो कितना मैंने मुला हजार दो जार उससे भी कम है 6,37 आया देखे कितना कम है आप जो पहले वाले case में आपका cash close था 52,005 विनिट लेकिन रिस्क था 12,399 का इस एक्जामबल में आप देखे क्या स्लो वह यह बट रिस्क आपका 6,37 का तो क्या हम पर gaps कम है जितना gaps कम होगा उतना risk कम होगा आपका अगर same amount होगा तो risk आपका 0 होगा यही हमारा risk जो मैंने आपको निकालना सिखा है तो मैंने statistical analysis जो मैंने आपको statistical technique समझा है इसमें मैं probability variance और standard deviation आपको मैंने अच्छे से clear करवाया आप बताईए एकदम अच्छे से clear हुआ की नहीं हुआ आगे हम coefficient of variation सीखेंगे coefficient of variation के अंदर हम आगे further यह तो बहुत सिंपल्स है इसमें तो कुछ ही निदम ही नहीं है coefficient of variation risk adjusted discount rate certainty equivalent फटा फट होगा इसमें तो कोई tension की बात ही नह आपको समझ आया कि आपका gap जो है है ना लॉचिकल यह आपको समझ में विराड़ी इग्रेसी बट कंसिस्टेंट बट तेवाक सर इस जो होगा दिखा जाए हम तो ऐसे ही कहलेंगे वहीं विराड़ 5200 World Cup 2023 most consistent अवार्स तो आप यह समझ लीजी हाँ पर समझ में आया एक्दम बताओ अब अच्छे से समझ में आया कि नहीं है मुझे बताओ मैंने अपना best courses किये हैं आपर बाकी तो आगे पूर्पोलियो में discuss करेंगी क्लियर है एकदम अच्छे से बताओ सब कोई मुझे बताओ सब कोई अच्छे से clear है अगर clear है तो हम देखते हैं हमारे question bank के अंदर एक या दो question देखना बनता है हमारा पताओ यह जड़ा अगर clear है तो हम देखते हैं पूलो yes clear है question bank में आना पसंद करोगे question bank में आना पसंद करोगे illustration 3 हम देखते एक बार illustration 3 तो इतना easy है कुछ पूछा है नहीं इसमें आपसे पूछा है पता है क्या expected क्या slow बताओ यह मैं notes में नहीं कराओंगा question में नहीं करा दूँगा आप खुछ से copy में कर लिए अपने copy में खुछ से कर लिजे देखें illustration 3 में मैं आज जल्दी छुटी दूँगा पहला एक दो क्लास दो घंटे के करेंगे अड़ाई घंटी का नहीं करेंगे तो अभी ब्रेक नहीं दूँगा मैं मैं आपको जल्दी छुटी दे दूँगा तिक इसलिए ब्रेक अभी नहीं लें आगे फर्दर हम जब प्रिस्टी जी का सवाल में समझ नहीं बाया का कहना कि बाकी और डिटेल में पोट्पोलिय में भी सीखी जाओ गया देखो illustrations 3 possible net cash flows of projects A and B at the end of first year and their probabilities are given below discount rate आपका 10% है और both the projects आपका initial investment बता दिया 10,000 का लगिया दोनों project में initial investment बता दिया आपसे पुछा कि expected NPV बताओ इस project और बताओ कौन सा project preferable है state which project है सबसे पहली बात तो यह कि आप मुझे यह बताइए project A का cash flows दिया हुआ है probability दिया हुआ है उससे expected cash flow निकाल सकते 8,000 का 10% 800 होगा 10,000 का 20% 2,000 होगा 12,000 का 40% कितना होगा हर cash flow में मैं probability लगा रहा हूँ 12, 24, 36, 4800 होगा 14,000 का 20, 2800 होगा 16,000 का 10, 1600 तो आप देखिए 60, 800, 76, 86, 92, 100, 212 ना रहा है 2,000, 6,000, 8,000, 9,000, 10,400, 11,200, 12,000 आ रहा है मेरे ख्याल सही है 12,000 आ रहा है बोलो हाई है ना 12,000 आ रहा देखिए इधर की बेकर हम बात करें 24,000 में 10% probability लगा दिया 2400 आया 20,000 में 15% का probability लगा एकितना आया 3000 आया 16,000 में 50% probability लगा ए 8,000 आया 12,000 में 15% लगा या कितना आया 1800 आया 8,000 में 10% लगा ए 800 आया जिना 5,400, 18,400 एंड आपका 2600 16,000 आयेगा हमारे है हम यह मान के चल रही है हैं पर कि एक ही साल का यह प्रोजेक्ट है वान कर्यों कि कि एक साल का डीटा दिया हुए और यह भी नहीं बता है कि किदने साल का प्रोजेक्ट है तुम इन आप मुझे बताई कि 12,000 first year में हमारा expected cash flow है एक ही साल का प्रोजेक्ट है 12,000 को आप एक साल back present value में खीचोंगे discount rate 10% दिया हुगा है तो 0-3 का present value of cash inflow क्या होगा cash inflow तो मैंने 12,000 निकाल लिया अब 12,000 का present value क्या होगा एक साल back कर देंगे 10% से यह आएगा 10,909 तो 10,909 मेरा present value of cash inflow होगा और initial investment मेरा 10,000 है तो NPV कितना है 909 आया तो यहाँ पर पहले वाले project में मेरा NPV आया 909 का दूसरे वाले project का अगर मैं NPV बताऊं मैं बुलूँगा 16,000 का मेरा first year में cash flow एक ही साल का project है 10% डिसकाउंट रेट है तो 16,000 डिवाइड बै वन पॉइंट वन जिरो यह रहा वन फॉर फाइव फॉर फाइव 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 पाइव और टेन थाउचिन मेरा क्या है इनिशल इंवेस्मेंट है तो यह क्या है एगा फॉर फाइव फॉर फाइव आएगा तो आप देखिए यहां पर दोनों में 10,000 रुपी इस इंवेस्मेंट होगा हमारा ठीक है प्रोजेक्ट वाइबल हैं बट दोनों में से अगर एक प्रोजेक्ट चुनना हो तो हम कौन सा चुननेंगे अप्रोजेक्ट बी चुनेंगे तो यह मैं आप लोग को देता हूं self homework खुद से अपनी copy में present करोगी आप IEC के style में करने की आवज सकता नहीं आप खुद से भी कर सकता हो देखे 909 4544 एक रुपए का फ़रक यह को दिक्कत नहीं इन्हों निकाल रखा हुआ illustration 4 भी अगर मैं आपको बुलू हूँ यहाँ पर तो IEC इन्हों ने solution को पूरा complete नहीं किया मैंने देखा था IEC के अंदर भी हम आगे complete करके उनको बताएंगे हम NPV बताने के बताएंगे project कौन सा preferable है हम बताएंगे project B is preferable because NPV higher है na project B is preferable और इसके लिए profitability index निकाल के भी हम बता देते हैं कुछ नहीं simple है वो हम next class में discuss करेंगे अगर आप NPV से नहीं देना चाते तो और हाला की profitability index का तब रूल आते है जब अलग-अलग project का initial investment अलग-अलग अगर same initial investment है तो आप NPV से decision ले सकते हैं इस तब हम next class में discuss करेंगे विज लॉजिक प्रॉपर लॉजिक के साथ सब कुछ next class में अच्छे से discussion होगा कोई भी चीज़ हम छोड़ेंगे नहीं ताकि exam में कैसा भी question है नया पुराना common uncommon कोई भी नया frame question भी आप सभी चीज़ों को समाल सको है आपका mind इतना अच्छे से clear हो जाना चाहिए कि सब कुछ आप समाल सको है आपर तो यहां पर मैं आपको homework दे रहा हूं इलस्टेशन 3 homework है इलस्टेशन 4 homework है कि और साथ साथ इलस्टेशन 5 की homework क्योंकि इलस्टेशन 5 में variance and standard division पूछा गया है मैंने आपको example से इतने बहतरीन तरीके से मैंने आप लोगों करवा दिया न अब अब यह नहीं कह सकते कि सर हमसे होगा नहीं 345 आप तीन हो इलस्टेशन 12 तो आपका रहे गई हमने कर लिया है 345 मैंने example में इतना अच्छे से clear कर रहा है कि मैं 100% sure हो कि इलस्टेशन 345 आप अराम से समाल ह से तक बता कर ढूक के आओगे आँगे आँगे अब बता दिजय कर की आओगे कि अराम से समाल हो है तो इसली के साथ हमाजी क्लास को मैं आज की क्लास को लिए खतम करतें और मैं अपको बता दो सेवन्थ को क्लास नहीं होगी क्योंकि कुछ हमारे घर पर function है जिसके चलते सब्सक्राइब को भी क्लास है तो इसनाज यह आज 100% हो जाएगा अभी कॉल्स भी बहुत सारे टीम के में डिसकस कर लूँगा आज 100% हो जाएगा वोग्स भी हम कुछ कुछ चीजों को अपडेट कर रहें उसके बाद माइनर कुछ-कुछ एर्र उसको ठीक कर रहें उसके बाद हम डचल डिस्पैश कर वादें ज्यादा वेट नहीं करें कि चलो सब कुछ क्लियर यह सब्सक्राइब का एक्सेस मिल जाएगा सब्सक्राइब को बात बता तो अभी टेंपररर ली चारपास दिनों के लिए टेंपररर चला रहे क्योंकि नहां वाली बात नहीं आपका एकदम अच्छे से कहीं पर भी किसी चिच्च की परहसानी में सब्सक्राइब करने क्योंकि को इस मैं आपको इसका एक्स्ट्राइब में मैं आपको कैपिटल बैजेटिंग का कोश्ट्राइब का एक्स्ट्राइब सब कुछ परफेक्ट है कि मैंने क्लास 11 को ली ती अभी तेक एक्सेस कुछ पंगाया होगा आप मुझे एक बार है ना टेलिग्राम कीजेगा मैंने मुझे टेलिग्राम कीजेगा 9864047095 पे मैं आज होना तो नीचे तक किस कारण से हुआ मुझे समझ नहीं आया बट हम दे आठ टेलिग्राम कीजेगा मुझे तो और लू장 कीजेगा मिल जाएगा आफ अगर आपने कल लिए कर तो एक दीन में मिल जाएगा प्रके सुवह मine मिलनगा है सुभां जिदि बैक अप मिलेगा रेक इख आइप कि अपना जी इस बारे में प्लाइन करें कुछ कोसिस करेंगे आप लोग के तक कि आप लोग भी लाइव देख सको कोसिस करेंगे ठीक है तो आज की क्लास को हम यह समाप्ट करते हैं अच्छा धर्सनच जी अच्छा लाइव के लिए आपने लिया था हाँ जिसने पहले luggage लाइव वैठ्म इस बात की मैं guarantee ले और आज तक आपको लाइब का access भी मिले जाएगा ताकि कल सब्सक्राइब में class कर सकते हैं तो अब नेशिंद रही है टेंसन फ्री रही है एकदम नेशिंद हो कि अगर को दिक्कत नहीं आए सब्सक्राइब करूंगा कि आज रात के अंदर आपको किसी को को दिक्कत नहीं आने देंगे ठीक है चलो तो आज के लिए टाटा बाई-बाई-बाई-व्रीवन ठीक है आज के लिए समाप्त करें हम कल मिलते हैं इबर्स अभी कोई बाई-बाई कह दीजा नहीं यूटूब में नहीं होगी आगी क्लास फटर में होगी तो प्रतिक जगादी.com से लिए कल से क्लास आउप्टर में हो गया है है तो पुराञे बच्चे हैं जिनका क्लास एक्सपार वागीember वी चीजे हैं योँ सब का एक्सों उनको देंगे वह भी देंसन अब इसांस के लिए नियुच Corps जो लो बाई बाई अवरीगोंट ठीक है